पहला पॉलिसी बनाओ और दूसरा उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करवाओ। ढील मत दो किसी को कि अरे यार अब ये तो भाई है मेरा, ये गुप्ता जी हमारे पुराने पंद्रह साल पुराने आदमी है, अब ये आधा घंटा लेट आए तो कोई बात नहीं। गुप्ता जी को बोलते गुप्ता जी तुम तो आधा घंटा पहले ही आ जाना, क्योंकि अब की बार मैं निकालूँगा और तुम पंद्रह साल पुराने आदमी हो, अगले छह महीने तो भाई साहब एकदम नाप सही रहना, क्योंकि अगले छह महीने में मैं तो दिमाग लगा के बैठा हूँ कि इस महीने एक आदमी की फायरिंग पक्की है, एक की फायरिंग करूँगा थोड़ा तो अक्कल आएगी, और नहीं तो अगले महीने एक की और कर दूँगा। दो फायरिंग हुई नहीं, आदमी लाइन पे आया नहीं, क्योंकि समझ में आ गया कि यार ये पागल हो गया आदमी। तो जब उनको समझ में आ जाता है ना यार ये आदमी अब नहीं मानेगा, फिर वो सुधर जाएँगे। जब तक उनको लगता है ना कि आपका शोषण किया जा सकता है, ये तो कुछ नहीं कहता, अरे इसका क्या है, तो कहता रहता है, तब तक वो आपका शोषण करेंगे। जिस दिन समझ में आ गया ना यार ये नहीं मानेगा यार, ये तो यही है, उस दिन फिर हो जाएगा मामला क्लियर है। तो काम कराना अपनी ज़िम्मेदारी है। स्टूडेंट, वैसे तो स्टूडेंट ने पैसा दिया, स्टूडेंट ने फ़ीस दी, स्टूडेंट की ज़िम्मेदारी है वो पढ़े और अगली कक्षा में जाए, लेकिन स्टूडेंट से ज़्यादा मेहनत टीचर और स्कूल करता है ना, तो बस ज़िम्मेदारी तो एम्प्लॉय की है, उसको तनख्वाह चाहिए तो काम करना है और आगे बढ़ना है, और उससे ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ेगी काम करवाने की। क्लियर? राम मीना जी कहते हैं राहुल जी कोई तो डेडिकेशन से काम कर रहा है, अगर वो थोड़ा सा लेट हो जाए तो चल दे क्या, तो वो थोड़ा सा लेट होगा, उसको देख के बाकी थोड़ा सा लेट होंगे, फिर परिपाटी बिगड़ जाएगी। ऐसा क्यों भाई? तो कोहली तो बहुत अच्छे रन बनाता है, कोहली को करने दूं क्या मनमानी, बाकी तो हम बाकी सबको तो टाइट कर दूँगा मैं, कोहली को नहीं बोल पाएँगे, वो थोड़े रन वन ज़्यादा बनाता है, हैं? कोहली को रहने दो क्या, कोहली को तुम छोड़ोगे तो धीरे धीरे चार आदमी और पैदा हो जाएँगे। तो रूल तो रूल होता है, काम का रूल से क्या लेना देना। कल को फिर वो तो जो बढ़िया डेडिकेशन का आदमी है वो वो कहेगा मैं पाँच दिन आऊँगा हफ़्ते में, फिर उसको आने देना। फिर वो कह देगा कि मैं तो महीने में पंद्रह दिन की छुट्टी लूँगा, लेने देना। क्लियर है भाई साहब? आज ज्यादा बोल गया मैं, इस टॉपिक पे इतना टाइम नहीं लगाना चाहिए था, लेकिन आपने मेरे अंदर के जगा दिया आज। क्लियर है क्या? एक सबसे बड़ा लॉजिक, सर रुकते भी तो लेट है सर, वो दस का ग्यारह आता है लेकिन वो रुक भी तो जाता है लेट, उसको बोल मत रुक लेट, क्या करेगा लेट रुक के, तू लेट इसीलिए तो रुक रहा है कि तू लेट आ रहा है, मत आना लेट, मत आ लेट, मत ही रुक। छह बजे का टाइम है तो छह बज के एक मिनट पे चला जाएगा, पर मुझे टाइम पे चाहिए तो दस बजे से। टेक्निकली क्या है देख, मैंने दस बजे आ जा, जो काम दिया वो कर जा, वो काम छह बजे तक हो जाता है तो घर जा, और वो काम पेंडिंग है तो सात बजाने ही पड़ेंगे। अब अगर तू ढीला है, तू देखो दो घंटे काम के तीन घंटे लगते हैं, तो तेरे तो छह के सात बजेंगे ही, उसमें मेरी गलती थोड़ी है। मैंने तुझे जो काम दिया वो इतना था कि आज का काम आज चाहिए, तू स्पीड से करके पाँच बजे फ्री हो जा, छह बजे निकल जाना। और अगर तेरी स्पीड नहीं है, तेरे को नौ बजती है तो बजती है ना भाई, मेरे माथे थोड़ी है, इसका मतलब थोड़ी है कि तू लेट ही आएगा। क्लियर है?
जो भी आपका रूल है, जैसे किसी ने कहा हमारा तो रेस्टोरेंट है, हम तो वैसे रात को बारह बजे तक जगते हैं और अगले दिन ग्यारह बजे आते हैं। रूल आपका ग्यारह है तो ग्यारह बजे से फॉलो करो। क्लियर? तीसरा भ्रम क्या है? अगर मैं बढ़िया तनख्वाह दूँगा तो वो बहुत बढ़िया काम करेगा। ये किसको भ्रम है भाई? कि बढ़िया तनख्वाह देने से बढ़िया आदमी काम करते हैं, कि बढ़िया तनख्वाह देंगे तो बढ़िया काम करेगा। ये भ्रम है, तोड़ देते हैं इसको। भ्रम नंबर तोड़ो इसको। पहली बात देखो, बढ़िया आदमी काम करेगा तो बढ़िया पैसे लेगा, ये डन है, इस बात से मैं एग्री हूँ। एक बढ़िया आदमी, बेस्ट आदमी बेस्ट सैलरी लेगा, ठीक। लेकिन हर वो आदमी जिसको बेस्ट सैलरी दोगे वो बेस्ट काम करेगा, ये ज़रूरी तो नहीं है। ध्यान से सुनना, ये रिलेशन में दुनिया कंफ्यूज है। बढ़िया काम करने वाला व्यक्ति बढ़िया वेतन चाहेगा, ये सत्य है, उसको बढ़िया पैसे देने ही पड़ेंगे। पर हर वो व्यक्ति जिसको बढ़िया पैसे दोगे वो बढ़िया ही काम करेगा, ये गारंटी नहीं है। इसको दूसरी भाषा में समझो कि एक अरबी नस्ल का बढ़िया घोड़ा होगा तो भैया महँगा बिकेगा, वो 25 लाख का आएगा, पर तुम 25 लाख में जो भी घोड़ा खरीदोगे सब बढ़िया निकलेगा, ये गारंटी तो ना है। यहाँ पे क्लैरिटी है, ये डिफरेंस समझ गए, इसी डिफरेंस में है जो भी पंगा है, जो पंगा है वो इसी डिफरेंस में है। बढ़िया आदमी <clears throat> हो सकता है पचास हज़ार महीने की सैलरी मांगे और वो डिजर्व करता है, उसको देनी भी चाहिए, पर हर वो आदमी जो पचास हज़ार की सैलरी मांग रहा है वैसा ही काम करके देगा, गारंटी नहीं है। तो सबसे जो गड़बड़ होती है, सबसे जो गड़बड़ होती है वो क्या होती है, सुनो। आप टाइम के साथ सैलरी बढ़ाते हो और जब टाइम के साथ सैलरी बढ़ती है तो हक बन जाता है। आपकी कंपनी में कोई व्यक्ति होगा जिसने शायद पंद्रह हज़ार रुपए में एज ए सेल्समैन ज्वाइन किया था, अब आप हर साल उसकी एक हज़ार बढ़ाते रहे, आज पंद्रह साल हो गए, अब वो तीस हज़ार लेता है, तो उसकी सैलरी तो डबल हो गई, पर उसकी स्किल में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो पंद्रह साल पहले भी जैसा ठीक जैसा था वह आज भी वैसा है। ऐसा नहीं कि उसने किसकी जिम्मेदारियाँ बढ़ गई या उसकी स्किल बढ़ गई या उसकी स्पीड बढ़ गई, कुछ बढ़ा नहीं है, बस खर्चा ही बढ़ा है, वो तो वहीं खड़ा है। ऐसा लगता है आपको? जब भी टाइम के साथ सैलरी बढ़ती है वो हक बन जाता है, और सैलरी कभी भी हक नहीं, प्रिविलेज होनी चाहिए। जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, आपका एम्प्लॉय है, आपको मेरी बात से बड़ा कॉन्फिडेंस आया, आपने कहा, राहुल जी, आपने बहुत सही बात कही एम्प्लॉय को के बारे में मुझे भी सोचना पड़ेगा। आपने एम्प्लॉय को कहा कि अब से तुमको दिवाली में अपन ने बहुत बढ़िया प्रॉफिट कमाया था, अब की बार तुमको सबको पांच पांच हजार रुपए बोनस। एम्प्लॉय खुश। अगले साल दस दस, अगले साल और प्रॉफिट हो गया, आपने सबको दस दस हजार बोनस। तीसरे साल और प्रॉफिट हो गया, सबको पंद्रह पंद्रह हजार बोनस। चौथे साल लॉस हो गया, पैसा है ही नहीं, आपने कहीं से उधारी करी और उधारी करके दस दस हजार रुपए बांट दिए। आपका एम्प्लॉय क्या बोलेगा? आपका एम्प्लॉय क्या बोलेगा? उनके शब्द क्या रहेंगे, उनकी सोच क्या रहेगी? कि सर जी पंद्रह के दस कर दिए, मेरे पांच हजार खा गया। वर्ड सुनो, ये आदमी हमारे पांच हजार खा गया, ये आदमी हमारे पांच हजार खा गया। पिछली बार पांच थे, फिर दस थे, फिर पंद्रह थे, कायदे से तो बीस मिलने चाहिए थे, और बीस के इसने दिए दस, हमारे दस हजार खा गया। पिछली बार वाली पे भी नहीं पहुंचा यार, पिछली बार वाली में भी नहीं पहुंचा ये। तो सर जी अरे ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपने इनको सबको फिक्स अमाउंट दे दे के, समय के साथ दे दे के हक बना दिया। इनको ऐसा लगता है कि तो हमारा हक है, अब तो ये हमें मिलना ही चाहिए, अब नहीं मिलता तो ये पंगा कर देते हैं। अब मैं इसको बोलता हूं, इसका उल्टा तरीका क्या हो सकता है, इसका रिवर्स क्या हो सकता है कि मैं बोलूं कि आपकी बार भैया अपनी कंपनी का मोटा मोटी प्रॉफिट, मतलब एग्जैक्ट नहीं पर लगभग लगभग अगर मोटा मोटी की बात करें तो यार हमारा ना एक करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, और इसलिए एक करोड़ का प्रॉफिट हुआ है तो मैं खुश होके तुमको उस प्रॉफिट का दो परसेंट, दो लाख रुपए बोनस देना चाह रहा हूं। पर दो लाख का बोनस सब आदमियों को एक, एक साथ नहीं कि चालीस आदमी है तो सबको मैंने पांच पांच हजार बांट दिए, नहीं, ये बोनस बटेगा केपीआई के बेसिस पे। केपीआई मैंने देखा तुम्हारी हर हफ्ते मैंने तुमको केआरए दे रखा है, तुमको केपीआई चेक कर रहा हूं, हर हफ्ते तुम्हारी परफॉर्मेंस देखता हूं। अब मेरी परफॉर्मेंस देख के जिन भी व्यक्तियों का नब्बे से ऊपर नंबर चल रहे हैं, यानी जो रॉक स्टार हैं, जो अपना पूरा केपीआई मेंटेन कर रहे हैं, बढ़िया काम कर रहे हैं, उनको तो भाईजान मैं दे रहा हूं पंद्रह पंद्रह हजार रुपए। तो ये तीन आदमी हैं जिनको पंद्रह पंद्रह हजार दूंगा। ये जो अस्सी से नब्बे वाले हैं ये ठीक है, इनको तो मैं भैया दस दस हजार रुपए दूं। सत्तर वाले जो हैं इनको मिलेंगे पांच पांच हजार, और जिनके सत्तर से कम नंबर है अब की बार उनको बोनस नहीं मिलेगा। और आपको बोनस नहीं देने का सिर्फ ये कारण है कि आपकी परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड से कम है।
तो अब एम्प्लॉय के बीच में क्या मैसेज गया कि जो ये बोनस मिलता है, ये प्रॉफिट पे डिपेंड है। अगर आज एक करोड़ का प्रॉफिट है तो दो लाख बोनस बटाए, कल को दो करोड़ का होगा तो चार लाख बटेगा। तो प्रॉफिट जितना बढ़ेगा, उतना बोनस बटेगा। प्लस उस बोनस में ऐसा नहीं कि सबको मिल जाएगा, जो ज़्यादा मेहनत करेगा उसको ज़्यादा मिलेगा, जो नहीं करेगा उसको नहीं मिलेगा। खत्म मामला। तो अब वो जो बोनस मिल रहा है, क्या वो हक है? नहीं, वो मेहनत है। वो पूरे साल मेहनत करके प्रॉफिट आया और उस प्रॉफिट में तुम्हारा बड़ा योगदान था तो तुम्हें मिलेगा। अब मान लो प्रॉफिट आया ही नहीं तो अब की बार बोनस है ही नहीं। अब तुम बोल भी नहीं सकते कि मेरे को दिया नहीं। बोले, है ही नहीं तो यार देता कैसे? और दूसरा, यार अब की बार हो सकता है गुप्ता जी को अब की बार पंद्रह मिले, अब की बार अगली बार दस ही मिले, तीसरी बार मिले ही ना। एक हो सकता है पहली बार किसी को कुछ ना मिले, अगली बार पंद्रह हज़ार मिले, जो जितनी मेहनत करेगा उसको उस हिसाब से मिलेगा। क्लियर है? इनफैक्ट आपकी सैलरी भी केपीआई पे बेस होनी चाहिए। मेरे ऑफ़िस का आपको स्टैंडर्ड सिस्टम बताऊँ कि मैं कैसे देता हूँ सैलरी सैलरी बढ़ाता कैसे हूँ? हमारे जो अप्रेजल होता है साल में एक बार फिक्स है और सबको पता है कितनी तनख्वाह बढ़ेगी। बताऊँ कैसे? बताएँ क्या? चलो छोड़ो, नहीं जानना किसी को तो छोड़ देते। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। एक एक एम्प्लॉय का केपीआई बना हुआ है। जिस बंदे के नब्बे से ऊपर है उसकी पंद्रह परसेंट सैलरी बढ़ती है, जिसके अस्सी से ऊपर है उसकी दस परसेंट सैलरी बढ़ती है, जो साठ से अस्सी के बीच में है उसकी पाँच परसेंट सैलरी बढ़ती है, और जो साठ से नीचे होता है उसको हम जॉब से निकाल देते हैं। सिंपल। अगर हमारी कंपनी में तुम्हारी केपीआई चेक की और साठ से कम नंबर है तो हम तुमको कंपनी में रखते ही नहीं, नौकरी से निकाल देते हैं। अगर तुम साठ से अस्सी की रेंज में हो तो तुम एवरेज परफॉर्मर हो, तुमको पाँच परसेंट का इंक्रीज दे रहे हैं, लेना है तो लो, नहीं तो तुम भी रवाना हो। और तुम अगर अस्सी से ऊपर हो तो तुम हमारे स्टार परफॉर्मर हो, तुमको दस परसेंट बढ़ाएँगे। और नब्बे से ऊपर हो तुम सुपर स्टार हो, तुम्हारे पंद्रह परसेंट बढ़ाएँगे। और हर चीज में ये डिफरेंशिएशन है। ये सैलरी बढ़ाने में भी ये डिफरेंस था, बोनस जब आएगा बोनस में भी ये डिफरेंस आएगा। हम भाई साहब अगर किसी को कुछ दिवाली में गिफ्ट देंगे उसमें भी डिफरेंस आएगा कि परफॉर्मर है तो भैया तेरा लिफाफा इक्कीस सौ का, और ठीक ठाक परफॉर्मर है तो तेरा ग्यारह सौ का, बाकी सब पांच सौ पांच सौ रुपए लेके जाओ दिवाली मनाओ।
और साठ से नीचे वाले तो भाई साहब कहीं और दिवाली मनाओ, मेरे यहाँ तालावड़ी नहीं दिवाली मनाना साठ से नीचे। क्लियर है भाई साहब? केपीआई के फॉर्मेट आपको ऑलरेडी दे दिए गए हैं, पहले दिन ही दे दिए गए थे। जिसको नहीं मिले उसके पास नंबर है, मेरी टीम से बात कर लीजिएगा, उसमें नंबर है। अकाउंटेंट का केपीआई कैसे निकलेगा सर? हर बंदे का जैसे केपीआई निकलता है, उसका जो काम है उसके हिसाब से केपीआई होता है। उसने रिटर्न भरी के नहीं, उसने एंट्री करी के नहीं, उसने आपको बैलेंस शीट हाथ में दी के नहीं, उसके बैंक अकाउंट कितने अपडेटेड है, इन सभी चीजों पे उसको मिल जाता है। चलो जी, मिथ फोर। सर राहुल जी प्यार से काम करेंगे तो सब चलेगा। क्या बोलती है पब्लिक? क्या प्यार से बोलने से काम चलेगा? नहीं चलेगा, मिथ है। देखो तुम बहुत ज्यादा लाड प्यार करोगे तो वही क्या होगा, शोषण, पीड़ित, असहाय। अब यार नौ का दस का ग्यारह बजे आता है, कोई नहीं अपना भाई है। लेट चला, एक घंटा पहले चला गया, कोई नहीं अपना भाई है। छुट्टी कर ली, कोई नहीं अपना भाई है। टारगेट पूरा नहीं किया, कोई नहीं अपना भाई है। सबको भाई बना के बैठे रहोगे तो धीरे धीरे आदमी काम करना बंद कर देगा, उनको समझ में आ जाएगा भैया नहीं चलेगा। तो ज्यादा तुम उससे लाड़ लड़ाओगे तो भी दिक्कत है, तो फिर क्या करें? बोले राहुल जी ज्यादा लाड़ लड़ाएँगे तो दिक्कत है, और ज्यादा डांट देंगे तो भी दिक्कत है, तो फिर क्या करें? सिंपल सा रूल है, असर्टिव बनो। असर्टिव क्या होता है? ये बीच की अप्रोच है। मैं मेरे जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं मेरे एम्प्लॉय से बात करता हूं, ये रितेश जी ये क्या है तरीका, टारगेट वारगेट अचीव नहीं हुए आपसे, यार ये क्या तरीका है यार, यार ऐसे नहीं चलेगा यार, आपको साला काम देते करते तो हो नहीं, जाओ जाओ रहने दो, आपके बस की नहीं है। ये तरीका तो गलत है। रितेश जी का उत्साह मरेगा, रितेश जी का इनिशिएटिव मरेगा, रितेश जी बोलेंगे कि भाई साहब खुन्नस खा जाएँगे, बाद में बदला लेंगे। और मैं ऐसे बोलूं रितेश जी कोई बात नहीं, जो हो गया वो बढ़िया, नहीं हुआ वो भी बढ़िया, सब चलता है। नहीं, ये तो इसमें भी लुट जाऊँगा, वो रिलैक्स हो जाएँगे। फिर मैं क्या बोलता हूँ, रितेश जी नमस्कार, कैसे हो, सब बढ़िया, सब बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, और बताओ क्या क्या काम कर लिया, ये कर लिया, बहुत बढ़िया, अरे यार आप ही तो रॉकस्टार आदमी हो, बढ़िया, ये नहीं हुआ क्या, अरे यार ये क्यों नहीं हुआ, चलो कोई बात नहीं, ये अपन को करना है, तुरंत करना है, तो भाई राहुल जी मैं इसको कल कर लूं, अरे नहीं यार रितेश जी कल तो नहीं हो पाएगा, करना तो इसको आज ही है, सर लेट हो जाएगा, हाँ लेट हो तो लेट सही यार, आठ बज जाएँगे नौ बज जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं, मैं भी यहीं बैठा हूँ, आप टेंशन मत लो यार, इसको काम करके दो, आप समझते हो ना इंपॉर्टेंस है।
तो अब क्या रितेश जी को ये समझ में आ गया कि प्यार से भी बात कर रहा है, डांट रहा नहीं है, काम तो चाहिए। ऐसा नहीं कि आज का काम कल कर दिया चलेगा, नहीं, आज का आज ही चाहिए भैया। यार वो कन्वर्जन थोड़े कम हुए, ऐसे कैसे कम हुए सर? कम नहीं आ रहा है, कम हुए जो ठीक थे, अब की बार बड़े चाहिए। तो ये हफ़्ता तो मैंने ये देख लिया, अगला हफ़्ता ऐसा नहीं हो ना, अगले हफ़्ते पक्का मुझे इंप्रूवमेंट चाहिए, ये वाला रिज़ल्ट मत लेके आ जाना, ठीक है? तो मैं डांट रहा हूँ क्या? नहीं। मैं लाड़ लड़ा रहा हूँ क्या? नहीं। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि देख, मैं तेरे से प्यार से बात कर रहा हूँ, तमीज से बात कर रहा हूँ, लेकिन भैया रिज़ल्ट तो चाहिए। इसको कहते हैं असर्टिव, कि बीच की अप्रोच। तो जितने भी बड़े लीडर्स हैं उनका काम सिंपल सा है, आपको एक क्लियर विजन दिखाना कि रितेश जी बात सुनो यार, ये अपन यहाँ खड़े हैं और यहाँ पे अपने को जाना है, आप भी यहाँ खड़े हो और मैं आपको यहाँ देखता हूँ, उसके लिए अरे दो चार चीजें करनी पड़ेगी, आप भी करिए, हम भी करेंगे, आगे बढ़ेंगे, आप भी आगे बढ़ो, हम भी आगे बढ़ेंगे। सो that is assertive का मतलब है डांटना भी नहीं है बट छोड़ना भी नहीं है, रिज़ल्ट तो चाहिए ही चाहिए, रिज़ल्ट तो चाहिए ही चाहिए। आपको अगर आपने किसी भी सामान्य व्यक्ति को दिखा दिया कि तू आज खड़ा है यहाँ पे, बट ये सारे काम करने से तू यहाँ पे जाएगा, तेरे इनकम में, बोनस में, सैलरी में, फ्यूचर में, सब में वृद्धि होगी, तो भाई साहब कोई भी समझदार व्यक्ति काम कर लेगा, और जो नहीं करेगा वो अपने घर जाएगा। कहाँ जाएगा? घर जाएगा। आपके ऑफ़िस में इनएफिशिएंसी क्यों चलती है? क्योंकि आप चलने देते हो। आपकी टीम में एक आदमी जिसने पिछले बार में आपकी क्रिकेट टीम के आप कैप्टन हो और एक बंदा आपकी टीम में पिछले दस मैचों में ज़ीरो पे आउट हो रहा है, फिर भी वो ग्यारहवें मैच में अगर आपकी टीम में है, क्यों? क्योंकि आप उसको आने दे रहे हो। आपको तीन मैच से ज़ीरो भैया चौथे मैच में परफॉर्म करना, नहीं तो पाँचवें मैच में सोचेंगे, तो अपने आप या तो परफॉर्म करेगा, नहीं तो पाँचवें मैच में दूसरी टीम में जाएगा। आपने क्या लगा रखी है? सर मैंने ये कर दिया, वो कर दिया, वो काम नहीं कर रहा, काम नहीं, अरे नहीं कर रहा तो भाई घर जावे नहीं यार। सर मैंने उसको प्यार से भी समझाया, फिर भी नहीं किया, फिर मैंने डांट दिया, फिर भी नहीं किया, फिर पैसे बढ़ा दिए, फिर भी नहीं किया, अब क्या करूँ? अब किडनी निकाल के दे दो उसको एक, और नहीं माने तो एक आँख निकाल के दे देना, और फिर बैंक का लॉकर दे दो उसको, लॉकर की चाबी दे दो, फिर गाँव की गाँव की ज़मीन के कागज़ दे दो, फिर कर लेगा। फिर नहीं करेगा तो भाई साहब अपनी देह दान कर दो और चले जाओ, तब तो कर लेगा। सर जी वो तो ऐसे करता ही नहीं है। हाँ तो मर्सिडीज दे दो फिर कर ले शायद। नहीं सर मर्सिडीज से भी नहीं कर रहा, फिर तो घर दे दो अपना। सर फिर भी नहीं करे तो गुंडों से उठवा लो उसको। सर उठवाने के बाद भी नहीं करे तो फिर मतलब तुमको उसी से काम करवाना है। तुम्हारे पचास हथकंडे लगाने के बाद भी वो काम नहीं कर रहा है, तो तुम पूछ रहे हो इक्यावन में बताओ, हटा नहीं रहे उसको, ऐसी क्या मजबूरी है भाई साहब, ऐसी क्या मजबूरी है?
उसने कोई राजबाज छुपा रखा है क्या आपका? कोई गुपचुप में सीडी वीडी बन गई क्या आपकी कि नहीं हटा रहे उसको? ऐसा क्या है गड़बड़ कि राहुल जी इस पे सारे हथकंडे दस हथकंडे लगा लिए, फिर नहीं मान रहा, ग्यारहवा बताओ। अरे हटाने यार इसको, काहे दुख हो रहा जीवन में, और कोई काम नहीं है क्या, इसी के पीछे लगा रहेगा? क्लियर है? क्लियर है क्या सर? देखो आपको मेरे मुंह से ऐसी बातें शोभा नहीं दे रही होगी, आप बोल रहे होगे कि सर राहुल जी आप सीईओ बिजनेस कोच ऐसी कैसी बातें करते हो, पर क्या प्रैक्टिकल नहीं है? प्रैक्टिकल नहीं है क्या? आज आपको पता है सर इतने सारे टॉपिक कवर करने हैं, अपन एक ही टॉपिक में एक घंटा खा गए। चलो चार नंबर आदमी को डील करना सीखें। अब आपको मैंने कहा था ना बाद में बताऊंगा खुन्नस कैसे खाता है, खुन्नस की बात कर दे। सर जी स्किल will matrix याद कर लो दोबारा, स्किल will matrix याद कर लो। एक नंबर का आदमी कौन होता है? जिसमें काम करने की इच्छा तो है, उसको आता नहीं है, वो एक नंबर। दो नंबर कौन है? इच्छा भी है, आता भी है। तीन नंबर कौन है? न तो आता न इच्छा। और सबसे खतरनाक कौन है? चौथा नंबर, जिसको आता तो सब कुछ है, इच्छा ही नहीं है। अब आप मुझे याद करके बताओ, ये जो चार नंबर जब आपकी कंपनी में पहले दिन आया था, क्या ये ऐसा ही था जैसा आज है, या पहले तो बहुत ठीक था अब बिगड़ गया? बोलो जी। ये चार नंबर जिससे आप दुखी हो, जिसको सेनापति बोलते हो कि यार राहुल जी इसको आता सब कुछ है, करने को तैयार नहीं है, ये परेशान है, करता है, ये क्या व्यक्ति पहले दिन आया तब भी ऐसा ही था या अब बिगड़ गया? ये राहुल जी अब बिगड़ गया, बाद में बिगड़ गया। चार लोगों ने लिखा है, 725 लोग बैठे हैं। ये जो टेढ़ा बना है पहले दिन से ही टेढ़ा था, या पहले दिन से तो गाय था, ये बाद में सींग मारने लगा है कि सर पहले दिन गाय था अब सींग मारता है। वेरी गुड। चलो ये क्यों होता है अब इस पे सुन लेते हैं। देखो एम्प्लॉय मैनेज करने के चार तरीके होते हैं, ठीक, ध्यान से सुनो, सामने स्क्रीन पे देखो, चार तरीके हैं। पहला तरीका होता है ट्रेनिंग, और ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है? टेल सॉल्यूशन, कि सामने आपके जो बंदा बैठा है उसको बेचारे को प्रॉब्लम आता है, सॉल्यूशन नहीं पता, वो बेचारा नया नया है, उसमें क्या है कि जोश तो बहुत है, उस बेचारे को आता नहीं है, तो उसको क्या करना है? टेल सॉल्यूशन, कि यार तू सॉल्यूशन लेना है यार।
दूसरा बंदा जो होता है कहता है मेरे को तो भैया सब कुछ आता है, सब कुछ नॉलेज है, मेहनती हूँ, ये है। उस बंदे को बोले यार तू इतना टैलेंटेड है, तेरे में इतनी बुद्धि है, तो अब अपन कंपनी आगे बढ़ाने में तेरे भी दो सजेशन दे। उसको कहते हैं आस्क सॉल्यूशन, कि अब तू बता कैसे चला जाए। और एक तरीका होता है कि भैया एक बंदे से प्रॉब्लम पूछे कि बता भाई दिक्कत क्या है तेरे को, और एक प्रॉब्लम होता है कि सामने वाले को दिक्कत मत पूछो, सॉल्यूशन मत पूछो, उसको सीधे प्रॉब्लम बताओ, डांटो। ये जो डांटने वाला बताया ना मैंने, डांटो, ये है टेल प्रॉब्लम। कि किसी भी व्यक्ति अगर कोई भी एम्प्लॉय कोई भी काम करके लाए, उसमें गलती निकाल दो, उसमें प्रॉब्लम निकाल दो। ये भी एक मैनेजमेंट का तरीका है। बंदा आया, भाई साहब मैंने फाइल बनाई है, अरे क्या बनाई है यार, इसका कलर चेंज करके ला, पीला क्यों किया, नीला कर, ये फॉन्ट छोटे क्यों है, इसको बड़ा कर, ये ऐसे थोड़ी बनता है, इसको ऐसे गांठ थोड़ी लगाता है, ऐसे लगा। हर काम में पंगे कर दी, हर काम में दिक्कत निकाल दी, हर काम में प्रॉब्लम बता दी। ये मैनेजमेंट का तरीका है। और 99% एसएमई ऐसे ही काम में लगते हैं, निन्यानवे परसेंट एसएमई डांट डांट के काम करते हैं। अब आपको मैं बताता हूं आपने क्या किया, क्यों किया और कैसे किया। हमने जेडी जब बनाया था तो शादी की बात की थी कि भाई जेडी बंदा ऐसे होता है। अब शादी की बात कर दें, नई नई दुल्हन जब घर में आती है कैसी होती है? गाय, एकदम घूंघट निकला हुआ, गर्दन नीचे, हर काम में जी मम्मी जी, जी मम्मी जी, जैसा बोलोगे वैसा कर देंगे। उसको बोलो बहू पांच बजे उठना, वो साढ़े चार उठ जाएगी। कि बहू अपन सात बजे वहां चलेंगे, बहू छह बजे तैयार मिलेगी। हर काम में बहू तैयार होती है, सबसे पहले सासू जी की बात मानती है, डन है। ऐसा ही होता है शुरुआत में, एक महीना, दो महीना, तीन महीना। अब उस समय डिपेंड करता है सासू जी कैसी है। अब क्या होता है, कई सासू क्या करती है, नई बहू आई, बोले इस पर डोमिनेंट हो जाते हैं, नहीं तो ये बाद में अपने पे होगी। अब भाई साहब सासू बहू आई, बहू को कहा बहू चाय बना दे, बहू चाय बना के लाई पंद्रह मिनट, बहू इतनी देर लगती क्या, पंद्रह मिनट से चाय बना रहे हो, इतने टाइम लगता है चाय में। बहू कहता है मम्मी जी सॉरी, मैं कल से टाइम से जल्दी बनाऊंगी। अगले दिन बहू बना के आ गई पांच मिनट में, अरे बहू इतनी जल्दी चाय बना के ला गई, ढंग से उसने उकाली नहीं, ढंग से तो करती, इतनी दो मिनट में ही बना लाई थी तो चाय। बहू मम्मी जी मैनेज करती हूँ। तो धीरे धीरे तीन चार दिन में डांट खा खा के अब आठ मिनट में चाय बढ़िया बना के लाती। एक दिन बोली चाय में तो कलर ही नहीं आया, ये तो ऐसा बेकार सफेद सफेद सी लग रही है, कल मम्मी जी कल कड़क बनाऊंगी। अगले दिन अरे इतनी कड़क बना दी तूने, इसको नॉर्मल तो कर, मैं कल से नॉर्मल करूंगी। किसी दिन चीनी पे ताना, किसी दिन दूध पे ताना, लेकिन कितने ताने दोगे? एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन, महीना, दो महीना ताने खा खा के खा खा के खा खा के बहू तो तैयार हो गई है चाय बनाने में। अब बहू तुम्हारे हिसाब से चीनी डाल रही है, तुम्हारे हिसाब से कलर है और तुम्हारे हिसाब से टाइम में बना के दे रही है। तो ही she is expert, she has complete skills, but in the process she lost the will.
उस बहू की इच्छा तो बहुत है, आता तो था, अब उसने सीख तो लिया है, इच्छा खत्म हो गई। अब खुन्नस खा गई वो सास से कि इसने सास ने बड़ा दुख दिया है मुझे, चाय में दुख दे दिया, फिर खाने में भी, फिर आने में भी, फिर जाने में भी। अब एक साल, दो साल, तीन साल तो वो सुन लेगी, पर तीन साल में अब वो एक्सपर्ट है, वो सारे तो रिश्तेदार जानती है, सारे रीति रिवाज जानती है, घर में दीवार, घर के सारे नियम कायदे जानती है, सब कुछ जानती हूँ। अब कुछ ऐसा है ही नहीं जो बहू, सास बहू को सिखा सके। जितना सास को आता उतना ही बहू को आता। अब अब बहू सासू के काबू में ही ना आवे। आप सासू सुबह सुबह सात से नौ क्लास अटेंड कर रही है कि सर जी बहू मेरी सुनती नहीं है। अब मेरे को अब अब एक्सपेक्ट कर रही है सासू कि राहुल जी बोलेंगे अरे रे रे आपके साथ तो बहुत बुरा हो रहा है, आजकल की बहुएँ भी ना मैं क्या बताऊँ। राहुल जी आके बोल रहे तेरे कर्म देख पहले, तू नहीं उसको ऐसा बनाया है। और अब अगर तुम्हारे तीन चार बेटे हैं और वो पहले बेटे की बहू थी, तो दूसरे बेटे की जब बहू आएगी ना, तुम अत्याचार करोगे उससे पहले वो उसको लपेटे में ले लेगी, बोले इधर आ, ये जो है ना ये सासू कमनी है, ऐसी ऐसी है, तू तो मेरे अंडर रह, तेरे को मैं मेरे पुराने अनुभव सिखाती हूँ और धीरे धीरे तेरे को चाय बनाना और खाना वाना मैं ही सिखा दूँगी। इसकी सासू की ऐसी की तैसी। हाँ जी, सासू की ऐसी की तैसी। तो जो आपके साथ हो रहा है ना कि राहुल जी मेरा एक पुराना एम्प्लॉय है, सब कुछ तो आता है, बस करता नहीं है, चिढ़ा बैठा है, लेट आता है, बाकी सबको भी बिगाड़ रखा है, कोई भी नया आता है उसको बिगाड़ देता है। सर वो वो पुरानी वाली बहू है जिसके पीछे सबसे बुरा कर्म आपका है। और आप बताऊँ क्या है, आप सेनापति बनाने की मशीन हो। कल को आपको मैं उपाय बता दूँगा ना कि इस आदमी का ऐसा वाला उपाय कर दो, आप उसको उपाय तो कर दोगे, पर फिर आप दूसरा आदमी पैदा कर दोगे, फिर वैसा तीसरा पैदा कर दोगे, तो भाई साहब कमी तो आप में ही निकली। सर जी इस क्लास में गलती से मेरे से ना सिंपैथी एक्सपेक्ट मत कर लेना कि राहुल जी बोलेंगे अरे रे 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 कितने परेशान हैं व्यापारी, इनके लिए कुछ किया जाए। अपनी हरकतों से दुखी हैं, अपने कर्मों से दुखी हैं। राहुल जी सॉल्यूशन तो देंगे ही देंगे, पर बताएँगे कि तुम्हारा सॉल्यूशन इसलिए देना पड़ रहा है ये तुम्हारे ही कर्मों का है। क्लियर है क्या भाई साहब? आया क्या कुछ समझ में? तो मैं प्यार से बात कर राहुल जी आप प्यार से बात नहीं करते, आप तो हमें ताने मारते हो, आप भी सासू जी हो रहे हो हमारी। सर जरूरी है तुम्हारे सासू जी होना, आपको रेडी करना जरूरी है।
क्लियर है? असर्टिव वे में। अब मैं क्या कर रहा हूँ? असर्टिव वे में। मैं प्रॉब्लम बता रहा हूँ आपको कि ऐसी ऐसी गलती है, लेकिन कोई बात नहीं, ये सॉल्यूशन है, ऐसे करो। टेंशन मत लो, मैं हूँ ना। ये असर्टिव अप्रोच है। डांट भी रहा हूँ, संभाल भी रहा हूँ। जैसे कुमार घड़ा बनाता है ना, ऊपर से ठोके जा रहा है, नीचे से संभाल रखा है, ऐसे होता है एम्प्लॉय मैनेजमेंट नीचे से संभाले रखो, ऊपर से ठोके जाओ। आप क्या ठोक ठोक के घड़ा फोड़ देते हो, फिर कहते हो, राहुल जी, पानी नहीं हमारी कंपनी में, तुमने ही फोड़े सारे घड़े। सारे घड़े तो फोड़ गए तुमने। क्लियर है भाई साहब? सो who are you ये हम फैक्ट्री है सर चार नंबर बनाने की। ये चार नंबर जितने भी है, हमारे ही बनाए हुए हैं। चलो अब चार नंबर को सुधार दे क्या? सुधारने की टेक्निक बताएँ चार नंबर को। चलो सुनो, सबसे पहले मैट्रिक्स को देख लो। जो नंबर वन आदमी है जिसको मेहनत आती है, जिसको मेहनत करने को तैयार है, बस आता नहीं है, उसकी कराओ ट्रेनिंग। जो नंबर टू आदमी है, जिसको सब कुछ आता है, जो सब मेहनत करता है, उसको अपने साथ शामिल करो हर डिसीज़न मेकिंग में कि भाई साहब आप सीनियर हो, आप समझदार हो, आओ, उसको इंपॉर्टेंस दो, उसको हर जगह इंक्लूड करो, उसका मान सम्मान बढ़ाओ, वो आपके साथ टिकेगा लंबे समय तक। सिर्फ़ आपको अगर स्ट्रिक्ट होना है तो तीन नंबर पे स्ट्रिक्ट होना है कि तीन नंबर भाई तू तो काम भी नहीं करता, तेरी तो इच्छा ही नहीं है, तू रवाना हो सबसे पहले। और जो चार नंबर का आदमी है उसको काउंसल करना है कि भाई तू दुखी तो है, मुझे पता है तेरे को सब कुछ आता है, पर तू कर नहीं रहा, तू मुझे बता ऐसे कौन सी पीड़ा है जो तेरे को अंदर ही अंदर खाए जा रही है, तू काहे काम नहीं करता। उसके साथ बैठ के उसका माइंडसेट समझो। सो, ऐसे एम्प्लॉय से कैसे डील होगा, ये मैंने आपको बता दिया कि जो will high है, स्किल कम है, ट्रेनिंग दे दो, दोनों है तो उसको अथॉरिटी दो, उसको अपने साथ मिलाओ, जो कमजोर है उसको फायर करो। और जो भाई साहब ऐसा है चार नंबर, उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले उसको क्लैरिटी दो कि सर आप हमारी कंपनी के भीष्म पितामह हो, सबसे पुराने आदमी हो, सबसे समझदार आदमी हो, सबसे इंटेलिजेंट आदमी हो, लेकिन आप ही के काम में वो वाली बात नहीं है। क्यों साहब, आखिर मुझे बताओ क्या गलती हो गई, अगर मेरे से कोई गलती हो गई शुरुआत में, आज मुझे पता पड़ा राहुल जी ने बताया मैं सासू बना था, तो शुरुआत में मान मैंने आपको कभी किसी दिन कुछ कह दिया हो, कुछ बात आपकी दिल पे लग गई हो, या शुरुआत में कुछ भी हुआ हो, तो भाई साहब उसको उस समय की बात को पीछे छोड़ो। आज से आप हमारी कंपनी के सीनियर आदमी हो, सीनियर लोग हो। अगर वो व्यक्ति वास्तव में बढ़िया आदमी था, बस आपकी कोई बात चुभने के चक्कर में, या आपने कभी उसको चार आदमी के सामने डांट दिया और वो बात उसके अंदर बैठ गई, उसके चक्कर में खुन्नस खाया बैठा था, तो जिस दिन आप उससे ये वाली बात करोगे वो खुन्नस तो रिलीज हो जाएगी और वो आपको बढ़िया परफॉर्मर मिल जाएगा।
आपको ऐसा लगता है कि नहीं सर, ये आदमी बाय नेचर ही ऐसा है, ये तो जब आया तब से ऐसा ही था, ये तो मैंने इसको ऐसा मान लो कि ये आया जब तो करेला था, मैंने नीम पे और चढ़ा दिया, तो अब उसको रखने की ज़रूरत नहीं, उसको टाटा बाय बाय किया जा सकता है। तो उसको पहले रोल की क्लैरिटी दो कि भाई देख तेरा रोल है तो समझना, फिर उसको बाकी कंपनी कल्चर समझाओ कि देख भाई तेरा काम बढ़िया है, लेकिन काम के अलावा भी दस चीज़ें होती है जो ध्यान में देनी पड़ती है। आप भाई टाइमिंग का ध्यान रखो, आप थोड़ा अपने बोलने का ध्यान रखो, आप नई टीम को ऐसे मत बोला करो, ऐसे बोला करो, सिखाओ उसको। नहीं माने, कोशिश करो रोल चेंज हो सकता है क्या, मान लो प्रोडक्शन से सेल में डालने पे कुछ हो, या सेल से प्रोडक्शन में डालने में कुछ हो, या एक फैक्ट्री से दूसरी फैक्ट्री, या एक दुकान से दूसरी दुकान, कुछ हो जाए तो देख लो, और फिर नहीं हो तो अंतिम उपाय निकालना है, निकालने की टेंशन मत बोलो। सीनियर को किसी के सामने डांटना चाहिए क्या? सर सीनियर हो या जूनियर, किसी को भी पब्लिकली नहीं डांटना चाहिए। किसी आदमी ने कितना ही बुरा काम किया, उसको कैबिन में बुलाओ, बैठ के समझा दो जो भी समझाना है। चार आदमियों के सामने उसकी बेइज्जती कभी भी नहीं करनी, चाहे सीनियर हो चाहे जूनियर। अब सर राहुल जी आपने तो ऐसे कह दिया फायर कर दो, अरे सर ऐसे कैसे फायर कर दें? तुम्हारे दिमाग में जो फायर को चीजें रोक रही है ना, आ जाओ। देखो सबसे पहले एक चीज बात बताऊँ, आपको ऐसा लगता है कि जिन पाँच आदमियों के साथ मैंने जर्नी शुरुआत की थी उन्हीं के साथ मैं डेस्टिनेशन पे जाऊँगा, नॉट पॉसिबल, नॉट पॉसिबल. आपने कोई मूवी देखी हीरो की जिसमें हीरो किसी यात्रा पे निकलता है, वो जब निकलता है साथ में कोई और होता है, फिर रास्ते में कोई और मिलता है, फिर कुछ जगह तक वो आता है, फिर वो छूटता है, फिर दूसरा मिलता है। ये जो लंबी जर्नी होती है ना आपकी, आप एक करोड़ पे खड़े हो और सौ करोड़ जाना चाह रहे हो या हजार करोड़ जाना चाह रहे हो, इतनी लंबी यात्रा में आपको लग रहा है कि जिन्होंने अभी चालू किया सारे साथ में रहेंगे? बिल्कुल नहीं रहेंगे। जिन बच, जिस बंदे के साथ आप गली में ओपनिंग करते थे कि ये मेरा चिंटू है, चिंटू की और मेरी ओपनिंग जोड़ी तो क्या जोड़ी है, तो चिंटू की जोड़ी गली में थी, आप ग्राउंड में चिंटू के साथ नहीं कर पाओगे क्योंकि ग्राउंड में भाई साहब चिंटू नहीं पिंटू लगेगा, और जब ग्राउंड में पिंटू नहीं लगेगा, रणजी टीम में जाओगे तो आपको कोई और मिलेगा, और इंडियन नेशनल टीम में अलग मिलेगा, और हर दो पाँच साल में अलग अलग लोग आते रहेंगे। तो जब भी आपकी जर्नी नीचे से ऊपर होती है, हमेशा हर लोग आपके साथ नहीं रहते, आपका सर्किल ग्रोथ के साथ बदलता है। आपका पांचवी तक के दोस्त अलग थे, दसवीं तक के अलग थे, बारहवीं के अलग थे, कॉलेज के अलग थे, ऑफिस के अलग थे, और अब आप अलग सर्किल में उठते बैठते हो, है कि नहीं? तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो सर्किल बदलता है। सेम है विद द कंपनी, क्योंकि जो आपका अकाउंटेंट शुरुआत में दो तीन करोड़ की अकाउंटिंग बढ़िया कर देता था, अब तीस करोड़ की अकाउंटिंग उसके बस की ना है।
जो आपका सेल्समैन दो पाँच लाख के टारगेट पूरे कर लेता था, अब आपकी कंपनी को आदमी चाहिए जो पच्चीस लाख का टारगेट मारे, उसके बस की ना है। तो हर अलग अलग लेवल पे अलग अलग आदमी बदलेगा। हो सकता है कि एक से करोड़, जिन लोगों ने आपको एक करोड़ से दस करोड़ लाया, उनमें से जिनमें क्षमता है, वो आपसे दस से सौ में भी चलेंगे। पर कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जिनकी क्षमता ही एक से दस की थी। अब दस से सौ की जर्नी में वो आपके काम के नहीं है। अब अब आप उनको लद के चलना चाहो तो आपकी इच्छा है, बट टेक्निकली वो कंट्रीब्यूट नहीं कर पाएँगे, क्योंकि दस से सौ में जो स्किल चाहिए वो उनमें नहीं है। आपने बीस आदमियों के साथ चालू किया, उन बीस में से पाँच ऐसे निकलेंगे जो दस से सौ में आपकी मदद करेंगे, पंद्रह नहीं निकलेंगे, वो वहीं रह जाएँगे। अब आप सोचो ना सबको ही लेके जाऊँ तो नॉट पॉसिबल. अगर वो बंदा काम नहीं कर रहा तो मैं फिर भी माफ कर दूँगा, वो काम नहीं कर रहा, वो काम करने भी नहीं दे रहा। चलो एक बात बताओ, आपको उसको निकालने में दिक्कत क्या है? एक तो डिस्कम्फर्ट कि राहुल जी पंद्रह साल पुराना आदमी है, ऐसे कैसे निकाल दूँ? तो ये आपका पर्सनल डिस्कम्फर्ट ही तो है, आपका शर्म और आपके लिहाज को कंपनी क्यों भुगते? आप कंपनी से बड़े हो क्या सर? आप खुद को कंपनी से बड़ा मानते हो क्या कि मैं कंपनी से भी बड़ा हूँ, कंपनी का ही तेल लेने जो हूँ मैं हूँ, ऐसा है क्या? आप कंपनी से भी बड़े हो? कंपनी की रिक्वायरमेंट गई तेल लेने, कंपनी है सेकंड में हूँ फर्स्ट, ऐसा है क्या? नहीं, कंपनी फर्स्ट है। तो भैया फिर कंपनी की ग्रोथ के लिए क्या जरूरी है? इसको फायर करना। और उसमें आपको शर्म आ रही है, आपको लिहाज आ रहा है, तो आपका शर्म और आपका लिहाज कंपनी का है भुगते। इसका मतलब आप प्रायोरिटी हो गए ना कि मैं लिहाज के मारे चाहे कंपनी सफर कर ले, मैं नहीं करूँगा ये काम। क्यों भाई? कई बार एक काम है कि यार मेरी करने की इच्छा नहीं थी, बिल्कुल इच्छा नहीं थी, मरी इच्छा नहीं थी, मैं क्या करूँ, लेकिन मैंने दिल पे पत्थर रख के काम किया। क्यों? क्योंकि कंपनी के लिए जरूरी था। तो तुम्हारे डिस्कम्फर्ट का चक्कर में कंपनी क्यों भुगते भाई? और चलो तुम अपन बहुत बड़े नेता संत महात्मा है कि हमने निकाले हमने निकाले, कल को वो पहले छोड़ दे तो। आज बज रहे हैं आठ बज के पंद्रह मिनट, आप एक काम करो सीधे ऑफिस पहुंचो, जैसे ही ऑफिस पहुंचोगे दस बजे वो आएगा, नमस्कार सर एक बात करनी थी। बोले क्या? सर देखो मैं चार नंबर हूँ। बोले हूँ। बोले अपनी दस साल से, अपन पंद्रह साल पुराना आदमी हूँ, अपनी दो तीन साल से बंद तो नहीं रही थी, ठीक। तो मैंने छह महीने पहले डिसाइड लिया कि मैं तो जाऊँगा, तो छह महीने पहले मैंने तो आपके कॉम्पिटिशन से कर ली डील और उसके वहाँ पे नौकरी कर ली पक्की। अब यहाँ तो छह महीने बैठ के मैं यहाँ से आपके धीरे धीरे दो चार तो आपके तो दस एक तो मैंने क्लाइंट तोड़ लिए और दो तीन आपके एम्प्लॉय तोड़ लिए, और अब मैं जा रहा हूँ, साथ में तीन आदमी भी लेके जा रहा हूँ और आपके पंद्रह क्लाइंट भी लेके जा रहा हूँ, फिर मिलेंगे चलते चलते। अब क्या कर लोगे आप?
चलो ये बताओ अब। आप आप दोनों के बीच में तनातनी की स्थिति है, आपको वो पसंद नहीं है, उसको आप पसंद नहीं हो। तो ये भाई साहब रिलेशनशिप में प्यार तो रहा ही नहीं। यहाँ तो कभी भी तलाक हो सकता है। आप सोच रहे हो मैं तो ना दूँगा, पर उसने दे दिया तो। और उसने पहले दे दिया तो। तो वो तो पहले तैयारी करके देगा और आप समेटते ही रहना फिर। अब क्या करोगे ये बता दो मेरे को तो। उसने कर दिया पहले, पंगे तो चल ही रहे ना भाई, प्यार तो है ही नहीं, है तो तना तनी तलाक तो कभी भी हो सकता है। आपने नहीं किया, उसने पहले कागज़ भेज दिए, आप क्या करोगे? अरे बता दो, शर्म लिहाज बचाने वालों। नहीं बोला अब फायर करूँगा, अरे अब तो खुद ही फायर हो रहा है, वो थोड़ी फायर हो रहा है, आप कुछ नहीं कर सकते। आप तो सर पे हाथ देके रो सकते हैं कि यार जब मौका मिला तब कर लेना चाहिए था। साला मैं लिया रह गया लिहाज में और इसने भाई साहब उड़ा दिया मेरे को यार। लिहाज लिहाज में मैं तो रह गया, ये गेम कर गया यार। तो भाई साहब क्या करें? तो एक बात समझो कि समय समय पे कंपनी की सफ़ाई ज़रूरी है। मैं अगर आज की रेट में सपोज़ पुनीत नरूला जी की कंपनी में ऑफ़िस में आ रहा हूँ उनसे मिलने, इनकी मैंने देखा इनके ऑफ़िस में बीस आदमी बैठे हैं, मैंने सबकी शक्लें देखी। मैं अगर एक साल बाद पुनीत नरूला जी के ऑफ़िस में दोबारा जाऊँ और मुझे वही बीस आदमी दिखे, तो मैं इनके कैबिन में घुसते कह दूँगा, सर जी आपने बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं करी जीवन में। बोला सर करी है मैंने दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट। सर डबल वाले आदमी हो आप। सर आपने ऐसे कैसे कह दिया कि उतनी ग्रोथ नहीं करी? चेहरे दिख रहे ना मुझे। कंपनी की समय समय पे सफ़ाई ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये बीस लोग इतने ही समझदार होते कि एक साल में रॉक स्टार है, सारे बढ़िया काम करते हैं, तो आपको यहाँ पे इस समय तीस आदमी बैठे मिलते। क्योंकि बीस आदमी अगर अपना काम बखूबी कर रहे होते तो काम बढ़ जाता और मुझे बीस नहीं पैंतीस आदमी दिखते। पर अगर बीस के मुझे बीस ही दिख रहे हैं तो मतलब ये जो करते आए वही करते आ रहे हैं, आगे भी वही करते रहेंगे। और मतलब मतलब न तो आप नहीं हायरिंग कर रहे हो ना फायरिंग कर रहे हो, आप वहीं पड़े हो, रहो वहीं पे। समय समय पे कंपनी की साफ़ सफ़ाई ज़रूरी है। बॉडी की साफ़ सफ़ाई रोज करते हो ना भाई साहब, तीन छह महीने में कान की सफ़ाई भी करते हो ना, गाड़ी की सफ़ाई भी करते हो ना, तुम कंपनी की सफ़ाई नहीं करते? तुम्हारी गाड़ी सर्विस पे मत दो दो तीन साल, गाड़ी की हालत मैकेनिक बोलेगा भाई कब कराई थी आखिरी बार, पूरी अंदर से बोल गई क्या चाह रहे हो, कैसे चला रहे हो। सेम आपके साथ यही है, आपने अपनी कंपनी की सर्विस ही नहीं कराई, चाणे कब से क्या ही रगड़ रहा है मामला। तो अगर आपने किसी भी एक व्यक्ति को फायर किया, सर अटेंडेंस नहीं मान रहा मेरा कोई, कोई बात नहीं, एक बंदा फायर करो, सब जने अटेंडेंस पॉलिसी अगले दिन से मानेंगे। सर जी टारगेट पूरे नहीं हो रहे, एक बंदा फायर करो, टारगेट अपने आप पूरे होंगे। और तुम जितने खतरनाक आदमी को फायर करते हो उतना खतरनाक मैसेज जाता है। अगर किसी छुटभैये, जैसे कहते हैं ना पुलिस ने किसी छुटभैये को पकड़ा तो गैंग में इतना फ़र्क नहीं पड़ता, गिरोह का सरगना ही पकड़ा गया तो भाई सब दुनिया कहती है यार ये गया अब क्या होगा हमारा। सरगना को पकड़ लो, गेम ओवर। क्लियर भाई?
तो सर जी, कल को हम उसको आज निकाल दें और कल को हमको दिक्कत आ जाए तो किसने कहा आज निकाल दो? देखो, दो तरह से फायरिंग होती है। मैं मानता हूँ मेरा मेरा तरीका है दो तरह की फायरिंग। एक होती है एक्चुअल फायरिंग, एक होती है मेंटल फायरिंग। मेंटल फायरिंग क्या होती है? मेरे को मेरी कंपनी में एक व्यक्ति काम करता है, मैंने कहा यार इसको निकाल, मेरे को समझ में आ गया कि यार इस आदमी में नहीं है, ये मेरे साथ लंबा नहीं चलेगा, इसको निकालना है। तो मैंने आज डिसाइड कर लिया और आज ही फायर कर दिया। मेंटल फायरिंग, मेंटल फायरिंग, मानसिक फायरिंग की है मैंने। आज से मैंने कह दिया ये बंदा मेरे को नहीं चाहिए, खत्म। लेकिन अभी उसको नौकरी से नहीं निकाला है। अब मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं तैयारी कर रहा हूं उसको रिप्लेस की। तुरंत मैंने वो निकाला, जेडी निकाला, तुरंत मैंने इंटरव्यू लिए, तुरंत एक बंदा हायर किया, पंद्रह बीस दिन उसको देखा, समझ में बंदा आ गया। अब मैं एक दिन इसको बिठा के बोलूंगा भाई साहब राम राम। तो एक्चुअल फायरिंग हो सकता है तीन महीने बाद हो। आपने कहा राहुल जी मेरा वो चार नंबर आदमी सेनापति इतना इंपॉर्टेंट है, उसके बिना गाड़ी चलेगी नहीं। तो आज सोच लो कि सर मैं इसको निकालूंगा राहुल जी, आज जनवरी है, साल अप्रैल में ही मिलेगा ही नहीं। आज डिसाइड कर लिया मेंटली कि गया, तीन महीने तैयारी करेंगे उसको रिप्लेस करने की और अप्रैल में एक्चुअल फायरिंग कर देंगे, बात खत्म। जैसे उसने की थी ना कि छह महीने पहले सोच लिया था कि मैं छोड़ूंगा और छह महीने में एम्प्लॉय भी लपेट लिए और क्लाइंट भी लपेट लिए और फिर गया। तो छह महीने पहले आपने डिसाइड किया कि छोड़ूंगा, तो धीरे धीरे उसके हाथ से काम भी लेते गए, धीरे धीरे उसको धीरे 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 उसके पर काटे, धीरे धीरे अपनी व्यवस्था की, फिर एक दिन बाय बाय। एक बोला सर अकेले में अगर फायर कर दूंगा तो मैसेज कैसे जाएगा? सुनो सर, फायरिंग का मैसेज तो जाएगा ही ना। मैंने कमरे में बोला कि बोला गुप्ता जी कल से मत आना। अब गुप्ता जी कल से नहीं आ रहे, वो तो दुनिया को दिख जाएगा ना आजकल गुप्ता जी नहीं आ रहे, क्या बात हो गई? बोले गुप्ता जी गए। गुप्ता जी गए, कैसे गए? अरे गुप्ता जी को अटेंडेंस के चक्कर में निकाल दिया यार, है ऐसा हो गया। ऐसा थोड़ी कि पच्चीस दिनों के सामने गुप्ता जी खड़े हो, अटेंडेंस थी ना लेट आपकी, जाओ आपको निकाल दिया। ऐसे नहीं करना है, ऐसे नहीं करना है। चुप जाना है तो चुपचाप ही है। सर एक बंदा मेरे से एडवांस लेके बैठा है, उसको कैसे फायर करूं, मेरा तो एडवांस डूब जाएगा। तो कुल मिला के ऐसा है कि एडवांस इंश्योरेंस हो गया। फिर फिर आपकी कंपनी में इंश्योरेंस है कि मैं आपकी कंपनी अगर एज एम्प्लॉय ज्वाइन करूंगा तो मेरे को ऐसा ही रूल है कि भाई एक बार सेठ जी से एडवांस ले लो, और जैसी सेठ जी से एडवांस लिया अब मुझे निकाल ही नहीं सकते, जा। कई एम्प्लॉइज को इंश्योरेंस मानते हैं, उनको बता दो कि नहीं है इंश्योरेंस, इंश्योरेंस एक्सपायर्ड, तू मेरे पचास हजार खा गया ना, तो खा जा, जा खा जा, जा पचास हजार की बोल दो उसको, वही ये मेंटल फायरिंग का पार्ट है ना। आपने डिसाइड कर दिया इसको निकालना है, अब उसको कह दिया भाई वो पचास हजार थे ना, अब उसको एक काम कर तू, मेरे को अर्जेंसी है, पंद्रह पंद्रह हजार करके पंद्रह दस दस हजार करके दे, और जिस दिन लास्ट सैलरी निकालोगे उसकी मान लो पच्चीस हजार की सैलरी है, तो पच्चीस हजार की सैलरी ड्यू होगी उस दिन निकाला तो देख पच्चीस तो उसमें एडजस्ट कर दिया मैंने, तू मेरे से लेके गया था पचास, तो यार तू मुझे उस पचास में से अगर पच्चीस फटाफट कर दे।
पच्चीस फटाफट दो तीन महीने में करवा लिए। तीन महीने बाद सैलरी का टाइम आया, बोले भाई पच्चीस वहाँ गए थे, पच्चीस हो गए, जय माता दी, बाय बाय। अमाउंट ज़्यादा था सर, लाख है, दो लाख है, तीन लाख है। फिर अपनी अपनी भुगतो, अपने कर्मों की सजा खुद को ही दो। क्लियर है भाई? सर लीडर की जॉब क्या है? लीडर की जॉब क्या है? लीडर की जॉब सिंपल सी, जो कल से, जो तीन दिन से बता रहा हूँ, लीडर की जॉब है। लीडर की जॉब नंबर वन, बढ़िया टैलेंट लेके आना। आपकी कंपनी में हायरिंग आपके अलावा और कोई तो करेगा ही नहीं, आप अकेले ही तो हायरिंग करने वाले हो। और आपको पता है कि अच्छे एम्प्लॉय से ही अच्छी कंपनी बनती है, तो अगर आप बेकार आदमी लाए तो कंपनी बेकार, अच्छे लाए तो अच्छी। तो कुल मिला के बढ़िया टैलेंट लेके आओ, ये आपका प्रमुख काम है। दूसरा, उनके साथ विजन देना कि भाई तो देख मेरी कंपनी में तो आ गया है। तापस जी एक ही मैसेज बार बार मत कीजिए, अगर मैं रिप्लाई नहीं कर रहा इसका मतलब क्योंकि मेरे को दिख रही है घड़ी, बज गए हैं बत्तीस मिनट और टॉपिक बाकी है इतने सारे, और इसलिए हो गया है क्योंकि मैं सवाल के जवाब देते देते तीन टॉपिक में मैंने नब्बे मिनट लगा दिए। अब मुझे अगले तीस मिनट में टॉपिक कवर करने हैं, इसलिए मैं अभी क्वेश्चन आंसर को इग्नोर कर रहा हूँ, ठीक है। आपकी पहली ज़िम्मेदारी बढ़िया टैलेंट लेके आना, दूसरी ज़िम्मेदारी उस टैलेंट को सिखाना काम, क्योंकि टैलेंट कितना भी टैलेंटेड हो उसको ये तो बताना पड़ेगा कि मेरी कंपनी में क्या करना है, कैसे करना है, वो सिखाना आपका काम, और उसको विजन से कनेक्ट करना, क्योंकि तनख्वाह देने से तो वो समय देगा, उसको देना कि भाई साहब कंपनी यहाँ से यहाँ जा रही है और हम चाहते हैं कि आप इसमें योगदान दो और हम आपको भी यहाँ से यहाँ लेके जाएँगे और कंपनी के फायदे में आपका फायदा है। तो बढ़िया टैलेंट हायर करना, उसको विजन से कनेक्ट करना, उसको चीजें सिखाना, फिर समय समय पे सात दिन में एक बार, महीने में एक बार बैठ के रिव्यू करना कि भैया ये बंदा ले तो आए, ये कितने पानी में है। तो आपकी कंपनी में जिसको मैं कहता हूँ ना छटाई, वो छटाई ऐसे होती है कि हर सात दिन में एक बार आप देख रहे हो कि इसकी परफॉर्मेंस पहले खराब थी अब ठीक हो रही है, इसकी पहले खराब थी आज भी खराब है, इसकी पहले अच्छी थी आज खराब है। तो रेगुलर बेसिस पे आपकी कंपनी की परफॉर्मेंस ऊपर नीचे होती रहती है, तो उस बेसिस पे आप जज कर लो। जिसकी बढ़िया थी नीचे जा रही है पकड़ लो, वापस ऊपर ले आओ। जिसकी ऊपर से नीचे जा रही है और ऊपर आने का नाम नहीं ले रही उसको रवाना करो। जिसकी नीचे थी नीचे की नीचे उसको रवाना करो। जिसकी नीचे थी ऊपर लाने का प्रयास करो, आ जाए तो बढ़िया, नहीं तो रवाना करो। तो आप जिस दिन ये हायरिंग फायरिंग पे स्ट्रिक्ट हो जाओगे ना कि भाई मुझे जो चाहिए वो तो चाहिए, ये आएगा तो ठीक है, नहीं तो कदम। सर जब आप शॉपिंग करने जाते हो आप कैसे होते हो, इस दुकान से मैंने ये चीज ली, मेरे को देगा तो ठीक, नहीं तो दूसरी दुकान चल। तो बस ये वाली चीज एम्प्लॉय पे चाहिए, सिंपल, कि भाई ये मेरा काम है, तू कर रहा है क्या? बोला हाँ सर, बढ़िया, तू कर, मैं तेरे को सपोर्ट दूँगा, ट्रेनिंग दूँगा, मेहनत दूँगा, मौका दूँगा, सपोर्ट दूँगा, सब दूँगा। लेकिन यार तू दो महीने में तेरे को सब कुछ दे दिया, सब कुछ ट्राई कर लिया तो कर ही नहीं रहा। तीसरे महीने जय माता दी, बाय बाय।
बढ़िया काम करने वाले आदमी को सपोर्ट करना, प्रमोट करना आपकी ज़िम्मेदारी है। वो जो बढ़िया काम नहीं कर रहा है, उसको सिखाना और जो न सीखे, उसको भगाना आपकी ज़िम्मेदारी है। आपके ऑफ़िस में एक पॉजिटिव माहौल रहे कि जो मेहनती है वो आगे बढ़ रहा हो और आलसी हो वो कंपनी से बाहर जा रहा हो। अगर आपने ये माहौल क्रिएट कर दिया, आप एक अच्छे लीडर हो। अच्छे लीडर की यही निशानी है कि बुरे आदमी को कंपनी में रहने नहीं देता कि उसको पता है कि एक गंदी मछली पूरा तालाब खराब कर देगी। पचास जने की टीम है, पर इसमें तीन भी आदमी गड़बड़ है तो सैतालीस का दिमाग खराब करके रखते हैं। तो इन तीन को निकालो भाई। <clears throat> और तीन आइडेंटिफाई कैसे होंगे? जब तुम वीकली रिव्यू लोगे, हर सात दिन में, हर दस दिन में चेक करोगे कौन कितने पानी में तो आपको सब पता पड़ जाएगा। क्लियर है? अभी आपके साथ दिक्कत क्या है? आपकी टीम का कोई भी कॉमन विजन नहीं है। टीम टीम कैसे कहते हैं बताओ? क्रिकेट टीम टीम मतलब उसमें ग्यारह आदमी हैं, ग्यारह अलग अलग हैं, उसमें अलग अलग स्किल है, पर लक्ष्य सबका एक है, मैच जीतना। फुटबॉल की टीम में अलग लोग हैं, पर लक्ष्य सबका एक है, गोल करना। आपकी टीम में दस आदमी बैठे हैं, पर किसी का लक्ष्य सेम नहीं। दस आदमी दस के अपने अपने अलग टारगेट हैं, किसी को कंपनी से मतलब ही नहीं है। ग्यारहवें आप उसके लीडर, आपको भी किसी से मतलब नहीं। आपको उन दस से मतलब नहीं, उन दस को आपस में मतलब नहीं है, फिर उसको टीम बोलते हो तुम। आपके पास टीम है ही नहीं। सर, <clears throat> आपके पास टीम है ही नहीं। आपके पास कुछ लोग हैं जो टाइम पे आते हैं, टाइम पे जाते हैं, और जो काम बोल देते हो वो उतना जितना समझ में आता है उतना कर लेते हैं। आप दो बात भी सुनाते हो तो आपकी बात सुन लेते हैं, क्योंकि आपकी शक्ल देखते हैं तो उनको ये दिखता है कि यार ये आदमी तनख्वाह देगा एक तारीख को, जो कह रहा है सुन लो। दो बात कड़वी भी कह रहा है तो सुन लो, तनख्वाह देगा। Simple. You don't have a team. Team ही नहीं है। कुछ लोग हैं जो आते हैं और जाते हैं, अपनी अपनी दुनिया में खोए हुए। कोई एक लक्ष्य नहीं है कि ग्यारह आदमी है तो ग्यारह आदमी फोकस कर रहे हैं एक ही लक्ष्य पर और सब उस दिशा में दौड़ रहे हैं, है ही नहीं। <clears throat> तो ऐसी टीम बनानी है क्या? बनाएँगे ऐसी टीम जिनका सबका एक ही लक्ष्य हो और सब एक ही दिशा में दौड़ रहे हो, डेडिकेटेड, फोकस्ड बनानी है। ललित जी को बनानी है तो ललित जी आप मुझे व्हाट्सएप कर दो अलग से, मैं आपको एक लिंक भेजूँगा मीटिंग का, और वहाँ आप और मैं डिस्कस करेंगे कि टीम कैसे बनती है।
ललित जी लिख भी दिए श्योर सर। अब बाकी सब बोले, अरे नहीं नहीं सर, ऐसी बात नहीं है, हम भी लिख देते चलो। नहीं सर, मेरे को भी लिंक भेजो। अच्छा जिसको बनवानी है तो वो तो यहीं सीख लो, डन। चलो स्टेप वन स्टेप वन क्या है? मिशन 2.2 आप एक बार अपनी पूरी टीम, सबसे पहले तो एक कमिट करो खुद से कि भाई साहब जो मैंने डिसाइड किया है, आपके बाद राहुल जी अच्छा ये मेरे से वादा करो एक बार। अरे सर मैं मज़ाक कर रहा था, कोई लिंक नहीं है, लोग बाग लिंक मांगना है, सर मुझे लिंक भेजो। सर कोई लिंक नहीं है, मैं मज़ाक कर रहा था, मैं यहीं पढ़ा रहा हूँ तो मैं अलग से लिंक पे क्यों बताऊँगा, ठीक है? It was just a joke, मज़ाक था कि भाई साहब एक ही को सीखना है क्या, बाकी नहीं बताएँगे क्या, ठीक। चलो मिशन 2.2 सबसे पहले तो ये डिसाइड कर लो कि सर जी जब तक अब टीम बनेंगे ना, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। कि राहुल जी अब मैं आपकी बात समझ गया, जब तक बढ़िया टीम मिलेगी नहीं, जब तक मेरी टीम में सारे के सारे खूंखार आदमी नहीं इकट्ठे होते, जो भी एक नंबर है उसको सिखा दूँगा, जो चार नंबर है उसको सुधारने का प्रयास करूँगा, जो सुधरेगा वो ठीक है, जो नहीं सुधरेगा निकाल दूँगा, तीन नंबर को भी निकाल दूँगा, चाहे मुझे दस फायरिंग करनी पड़े, चाहे मुझे पच्चीस फायरिंग करनी पड़े, I don't care, जब तक बढ़िया टीम मिलेगी नहीं तब तक मैं रुकूँगा नहीं। क्लियर? क्लियर है सर? ये है क्या प्रॉमिस? ये प्रॉमिस मुझसे और खुद से कि सर जी अब तो ऐसा है कि ये समझ में आ गया कि बिजनेस तो टीम से ही बनता है, और जब तक मेरे कंपनी में दस आदमी बीस आदमी की जितने भी आदमी है, अगर पचास आदमी है तो जब तक पचास पोस्ट में खूंखार आदमी नहीं आ जाते जो अपने अपने फील्ड के खिलाड़ी हैं, बेस्ट हैं, बढ़िया काम कर रहे हैं, तब तक हायरिंग फायरिंग यूँ ही चलेगी। चाहे हर महीने पाँच निकालने पड़े, पंद्रह भरने पड़े, मैं तो जब तक छोड़ूँगा नहीं, जब तक तोड़ूँगा नहीं तब तक छोड़ूँगा नहीं। पहले बैकअप बनाना है, ऑब्वियसली पहले बैकअप बनाना है। ऐसा नहीं कि जोश में पाँच आदमी निकाल दिए, अब पता चला कि भाई साहब पाँच आदमी निकाल दिए, काम ही ठप पड़ गया क्योंकि नए पाँच आदमी मिले ही नहीं। हायरिंग फायरिंग साथ में ही बोल रहा हूँ ना मैं कि फायरिंग भी करनी पड़ेगी, हायरिंग भी करनी पड़ेगी, इसको समझो रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। क्लियर है भाई? तो एक मीटिंग करनी है, अभी जितनी भी टीम बैठी है सबको बुला लो, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस बुला लिया, उनके साथ बैठ के जो आपने इनके साथ इंडक्शन इनका नहीं हुआ था ना, जितने भी पुराने एम्प्लॉय हैं इनका तो इंडक्शन हुआ ही नहीं, क्योंकि आपको तो इंडक्शन आता ही नहीं था, तो कैसे करते। तो अब इनका इंडक्शन अब कर दो, इनसे डॉक्यूमेंट साइन मत करवाना क्योंकि अब ये करेंगे भी नहीं, अब इनसे बाकी सारी चीजें कर दो, पूरी टीम को बिठा के अब कंपनी की हिस्ट्री सुनाओ, अब प्रेजेंट के बारे में और डिटेल में बताओ।
अब आपका मिशन विजन बताओ। अब इनसे पूछो कि भाई साहब सुनो, मैं ये चाहता हूँ, मैं वो चाहता हूँ, मैं मैं तो खूब हो गया। अब मैं आपसे पूछता हूँ, आप क्या चाहते हो? बताओ गुप्ता जी, अपन अपनी कंपनी दस साल में कहाँ से कहाँ लेके जाएँ और उसमें आपकी क्या अच्छा आप क्या चाहते हो दस साल में क्या? आप क्या चाहते हो? हर बंदे की एस्पिरेशन क्या है? लिखवा लो। एक डायरी दो, एक बकायदा पेज दो, पन्ना दो, क्वेश्चन पूछो, खुद लिखेगा वो अपने हाथ से। <clears throat> कि सर मैं अगले दस साल में ये अचीव करना चाहता हूँ खुद। मैं चाहता हूँ मेरी पर्सनल लाइफ में मेरे पास गाड़ी हो, घर हो, शादी हो जाए, ये हो जाए, ये हो जाए, जो भी उसके सपने हैं कि भाई तू जीवन से क्या चाहता है, तू जीवन में क्या करना चाहता है, वो लिख। और अब तुम और हम मिलके काम करेंगे। मेरी ज़िम्मेदारी, तुम्हारी सबकी ज़िम्मेदारी है मिलके कि ये जो कंपनी अपनी यहाँ है इसको यहाँ पहुंचाना। और मेरी ज़िम्मेदारी क्या है कि तुम सबकी जो इच्छा है, तुम अगर मेहनत कर रहे हो तो तुम्हारी इच्छा पूरी करना मेरी ज़िम्मेदारी है। ये एक्सरसाइज सर मैं मेरी टीम के साथ भी हम करते हैं रेगुलर बेसिस पे। मुझे एग्जैक्टली पता है, एक हमारे मैनेजर ने लिखा है कि सर मेरे को मेरे परिवार में, मैनेजर ने लिखा मेरे मेरे परिवार में कोई जितनी भी महिलाएँ सबको सोने की चेन देनी है। उसने लिखा अपने सपने में कि मेरा एक दिन सपना है कि मेरे घर परिवार में जितने भी भाई भाई कजन वजन मिला के पंद्रह एक महिला है, मुझे पंद्रह सोने की चेन बांटनी है। तो मैंने उसको कहा कि भाई साहब ये मेरा राहुल मालोदिया का वादा है तेरे को, कंपनी जहाँ पे खड़ी है अपनी, यहाँ से ये जो लेवल अपन ने डिसाइड किया इतने समय बाद, ये अगर तूने पहुँचा दी, मतलब सबने मिलके पहुँचा दी, और इसमें तेरा जो योगदान मैं तुझसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो योगदान रहा, you will be in position तू चेन बांटेगा भाई, मैं बैठा हूँ, तू बटेगा चेन, मैं बटवाऊँगा तेरे से चेन, का टेंशन लेता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि राहुल जी आ रहे हो तो आपने बड़ी कमिटमेंट कर दिया। सर पंद्रह चेन पंद्रह लाख की आएगी, पंद्रह लाख की चेन बांट सके उस आदमी का होने के लिए, वो इतना काम करके अगर वो मुझे साल में पाँच करोड़ का रेवेन्यू करके देगा, वो साल में जो काम कर रहा है उससे पाँच करोड़ की रेवेन्यू मुझे होती है और मैं उसको बीस लाख की सैलरी या पच्चीस लाख की सैलरी देता हूँ, मेरे क्या दिक्कत है? और जिसकी पच्चीस लाख की सैलरी है वो चेन नहीं बांट लेगा? बांट लेगा ना भाई साहब। तो मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि भाई सबको चेन बंटवा दो, कहने का मतलब है कि रीजनेबल ड्रीम सबके लो और बोले तेरे साथ। और ये एक एक्सट्रीम एग्जाम्पल था क्योंकि उनका हमारा काम ही एक्सट्रीम है, हमारी कंपनी हर साल डबल होती है तो हम ऐसा कर भी सकते हैं। लेकिन नॉर्मली केस में आप देखोगे तो लोगों के सपने बहुत सिंपल होते हैं कि सर गाड़ी लेनी है, बस अगले पाँच साल में गाड़ी लेनी है, that you can do it. तीन भाई, तो आपने कंपनी का विजन मिलके साथ में बनाया कि कंपनी को अपन सब मिलके यहाँ से यहाँ लेके जाएँगे और बदले में हमारी ज़िंदगी में हम ये ये चीज करेंगे। आप इंश्योर करो कि उनके सपने पूरे हों और वो मेहनत करेंगे कि आपके सपने पूरे हों। ये सिंपल सा करना है। हर आदमी को इसकी इंपॉर्टेंस समझा दी, मोटिवेट कर दिया, उनको उनके भाई से कनेक्ट कर दिया। हमारा सर एक कोर्स होता है बूट कैंप करके, बूट कैंप कुल मिला के एक ऐसा कोर्स है जिसमें छह महीने हम किसी क्लाइंट के साथ काम करते हैं और उसके एक एक डिपार्टमेंट को सुनते एक एक प्रॉब्लम सुनते हैं, उसको सॉल्व करते हैं और छह महीने मेरी टीम का एक आदमी उसके साथ डेली फ़ोन पे कनेक्ट रहता है, उसकी लाइव प्रॉब्लम सुनता है, उसका लाइव सॉल्यूशन देता है और सारी चीज़ें हाथ से बना के देते हैं। उस प्रोसेस में एक ये मीटिंग होती है जो मैं खुद कंडक्ट करता हूँ। आज तक का हमारे चार पाँच मीटिंग में कंडक्ट कर चुका हूँ और इसका जो मीटिंग का रिज़ल्ट है ना, वो सिर्फ़ आँसू है। मतलब वो कहता है, राहुल जी, हमारी कंपनी में ये मीटिंग होते होते ऐसा लगता है कि दो चार तो आँसू टपक रहे हैं, वो कोई हमारा चार नंबर मेरे से आके माफ़ी मांग रहा है, हमारी पूरी कंपनी हमको कह रही है कि सर जी कल से ऑफ़िस मत आना, ऑफ़िस तो हम संभाल लेंगे, आप तो कंपनी की ग्रोथ पे लगो। तो आपको लगता है ना कि यार एम्प्लॉय काम नहीं करते, एम्प्लॉय काम करने को तैयार है, उनको दिशा देने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए जो लीडरशिप है ना, वो मिसिंग चल रही है बस। तो ये जो बेसिक चीज़ अगर आप कर दी ना आपने, सबको मोटिवेट किया, कंपनी की हिस्ट्री, प्रेजेंट, फ्यूचर बताया और उस फ्यूचर में कहा कि कंपनी का फ्यूचर ये है और उसमें आप लोगों का फ्यूचर ये है और आपके जो जो सपने हैं वो भी लिखो, पूरे कराने की ज़िम्मेदारी हमारी। फिर देखो, और ऐसा नहीं कि लिखवाया हवा में लिखवा लिया, फिर करवाने ही भी है आपको। आपने कहा मेरी कंपनी राहुल जी आज तो पाँच करोड़ की है, मतलब सौ करोड़ लेके जाना है। तो अगर पाँच करोड़ की कंपनी सौ करोड़ पहुँच गई और किसी व्यक्ति जो उसके लिए काम कर रहा है और उसने कहा काश मेरे पास गाड़ी हो, तो पाँच साल बाद उसकी सैलरी ऑब्वियसली इतनी हो जाएगी कि गाड़ी अफोर्ड कर लेगा। आपको ऐसा नहीं कि खरीद के देनी। क्लियर है भाई? स्टेप नंबर वन क्लियर है क्या किसी को? स्टेप नंबर वन क्लियर है। पूरी टीम को एक साथ बिठाया, कंपनी का मिशन बताया, विजन बताया, उनके विजन सुने, उनको मोटिवेट किया, कनेक्ट किया। क्लियर है भाई साहब? सेकंड, अब अपनी टीम को एक बार देखो गौर से कि ये टीम कैसी है, इसको अलाइन करना है कैसे। जैसे गाड़ी का अलाइनमेंट बिगड़ जाता है ना चढ़ते चढ़ते, फिर गाड़ी का टायर का अलाइनमेंट कराना पड़ता है, वैसे अलाइनमेंट कराओ। अगर आपकी आपको लगता है कि मुझे दस जनों की ज़रूरत है, मेरे पास तो आठ ही है, तो दो जने नहीं रख लो। आपने कहा दस की ज़रूरत है पर दस ही चाहिए और दस है, लेकिन इनमें से कुछ लोग हैं जो स्किल नहीं है, इनको ट्रेन कर दो। आप बोले भाई साहब मैंने ना ट्रेन कर दिया फिर भी कुछ नहीं हुआ, बोले भाई साहब रिप्लेस करके दूसरा लेके आ जाओ। बढ़िया टीम बनानी है। देख एम्प्लॉय, आपने डिपार्टमेंट देखा, बंदा देखा, समझदार है, मेहनती है, चल समझदार है पर मेहनती नहीं है, दो महीने का मौका दिया, सुधरता तो ठीक नहीं तो बदल दूँगा। तू भाई साहब मेहनती तो है, तेरे को आता नहीं, ले तेरे को ट्रेनिंग देता हूँ, सीखा तो ठीक नहीं तो हटा दूँगा, तू दोनों में बढ़िया है, वेरी गुड वेरी गुड। इस प्रकार से नज़र मारो। एक एक डिपार्टमेंट में, हर डिपार्टमेंट में बढ़िया आदमी हो, जो नहीं नहीं हो उसको बनाने का प्रयास करो और जो नहीं बने उसको रिप्लेस करो।
आपकी एक्सपेक्टेशन क्लियर करो। जैसे फॉर एग्जांपल स्टेप थ्री पे बात करते हैं। अभी हमको, अभी हमने कोई भी जॉब डिफाइन नहीं कर रखी तो हम किसी भी व्यक्ति की परफॉर्मेंस नहीं देख सकते कि गुप्ता जी अच्छा काम कर रहे हैं कि शर्मा जी की जैन साहब, क्योंकि हमने परफॉर्मेंस तो डिफाइन डिफाइन ही नहीं कर रखी। तो जो मेहनती है, उसको मैं अवार्ड नहीं दे पा रहा, और जो आलसी है, उसको मैं पनिश नहीं कर पा रहा। तो जो मेहनती है, वो मेहनत कर रहा है, पर उसको कुछ मिल ही नहीं रहा तो वो मेहनत करना कुछ समय बाद वैसे ही बंद कर देगा। और जो आलसी है, उसका कुछ हो नहीं रहा तो वो आलसी बना रहेगा, वो क्यों सुधरेगा? सही बात है सर। मेहनती को तुम डबल काम दोगे, ट्रिपल काम दोगे, चपल काम दोगे, उससे क्या होगा? वो फ्रस्ट्रेट होगा, इरिटेट होगा, छोड़ जाएगा। आलसी आदमी के पास इतना टाइम है, वो बैठ के पॉलिटिक्स करेगा। अगर आप कहते हो मेरे ऑफ़िस में पॉलिटिक्स है, वो इसलिए है कि कोई आदमी ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहा है, कोई आदमी ज़रूरत से कम काम कर रहा है। तो जो आदमी ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहा है, उसके पास तो सांस लेने की फुर्सत नहीं है, वो कहाँ से करे पॉलिटिक्स। पर जो आदमी ज़रूरत से कम काम कर रहा है, उसके पास दुनिया जहान का टाइम है, वो दुनिया की लेनी देनी कर रहा है, उसके पास और कोई टाइम ही नहीं है। तो ऑफ़िस पॉलिटिक्स वो करता है जिसके पास समय होता है। पॉलिटिक्स कर, पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी है, समय चाहिए ना। भाई हमको बीजेपी का बड़ा नेता बनना है, पाँच साल जा, कार, रोज कार्यालय जा, रोज रैलियों में भाग ले, समय देगा तब राजनीति होती है। तो राजनीति के लिए समय चाहिए। तो आप कहते हो मेरे ऑफ़िस में राजनीति है, समय भी तो खूब है, है जी। तो अभी आपकी पोजीशन क्या है? सैलरी देते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, <laughs> काम खुद करते हैं। कितने भोले जी हो आप बताओ, कितने दुखी हो। राहुल जी कितनी बुरी हालत है हमारी, तनख्वाह भी देते हैं, ट्रेनिंग भी देते हैं, फिर भी हमको ही करना पड़ता है। इतने भोले नहीं हो जितने आप समझ रहे हो खुद को। आप इनको तनख्वाह देके, ट्रेनिंग देके काम खुद क्यों कर रहे हो? क्योंकि आपको अंदर से पता है कि यार मैं ना घोड़े किसी का गधा उठा के लाया हूँ, इससे तो वैसे भी नहीं होगा, मुझे ही करना पड़ेगा। आपको एग्जैक्टली पता है कि यार ये कर तो लेगा लेकिन इसको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, वो मेरे पास टाइम नहीं है, इसलिए मैं खुद ही कर रहा हूँ। यार ये कर तो ले, लेकिन इसको क्या पहले ही अपन दो हजार कम दे रहे हैं, तो ये इतने रुपए में तो इतना ही काम होता है, इसलिए मुझे करना पड़ेगा। या डर लगता है यार ज्यादा कुछ बोल दूँगा छोड़ के चला जाएगा फिर दिक्कत हो जाएगी। तो आपका जो डर है, आपका जो माइंडसेट है, इस चक्कर में काम नहीं कर रहा आदमी। क्या सही बोल रहा हूं क्या? इतने भोले थोड़ी हो आप। आपको एग्जैक्टली पता है कि इसको बस की नहीं है, इसलिए मैं कर रहा हूं। तो जो तुमको पता है कि इसके बस की नहीं है और तुमको करना पड़ता है, तो इसको हटा के दूसरा क्यों नहीं ला रहे? जब तुमको पता है कि इसको सिखाऊँगा तो ये कर लेगा, बिना सिखाए तो आता नहीं है, तो सिखा के नक्की करो, फिर खुद क्यों कर रहे हो? तो तुमको सिखाना भी नहीं है, तुमको ढंग की हायरिंग भी नहीं करनी है, तुमको ढंग के पैसे भी नहीं देने हैं, और तुमको डर और लगता है, तो फिर कैसे करेगा तुम्हारा एम्प्लॉय काम? बोलो बाबू बोलो।
सो सर जी क्लैरिटी कैसे दें? एक एक आदमी जो भी हो आपकी कंपनी में हो, उसके हाथ में एक जॉब डॉकेट हो। जॉब डॉकेट मतलब एक कागज़, एक फ़ाइल जिसमें उसके काम लिखे कि देख बेटा ये तेरा के आर ए देख बेटा तेरे काम करने, तेरी एसओपी देख बेटा तेरा केपीआई और देख बेटा तेरे को ये कराऊँगा ट्रेनिंग। तो हर आदमी को पता हो कि तुझे क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। हर बंदे की ट्रेनिंग करा दी, हर बंदे को केपीआई पकड़ा दिया। जो बढ़िया काम करे उसके लिए बेनिफिट लिख दिए कि तू ये करेगा तो एम्प्लॉय ऑफ़ the month देंगे, ये करेगा तो मूवी के टिकट मिलेंगे, ऐसा करेगा तो अप्रेजल होगा, ऐसा करेगा तो ये मिलेगा। और जो नहीं करेगा उसको बोले बाय बाय, जय माता दी, thank you. Clear है? सो, अगर आपकी टीम में हर आदमी के हाथ में कागज़ है जिससे उसको पता है कि मुझे क्या करना है, हर आदमी के हाथ में एसओपी है तो उसे पता है कि मुझे कैसे करना है, हर आदमी को ट्रेनिंग दी गई है तो उसको पता है कि ये कैसे किया जाता है, और उसका इंटरव्यू में स्किल पूछ ली गई थी तो उसमें स्किल भी है, प्लस मेहनत करने पे उसको आप कुछ देते हो और आलस करने पे आप लात मार देते हो, तो भाई साहब आपके पास टीम बढ़िया हुई कि नहीं हुई? हो गई ना टीम बढ़िया भाई साहब, आपने आप ही। टीम के कितने बेसिक से रूल है यार। बढ़िया बंदे हायर करो, के आर ए दो, एसओपी दो, केपीआई दो, चेक करते रहो, बढ़िया को रखो और अच्छे को प्रमोट करो, बाकी को रवाना करो, बाय बाय। बस इतनी सी चीज़ है। ये नहीं करेंगे हम, ये नहीं करेंगे, डर लगता है जी। अब एक सवाल है राहुल जी, काम देवे कैसे, हमको काम देना ही नहीं आता है। है कई लोग काम देना ही नहीं आता कि राहुल जी एक बात बताऊँ क्या, मेरे को पता ही नहीं कि कौन सा काम देना है कौन सा नहीं देना। सही से बताओ एक बार दिल पे हाथ रख के। ये तो बात अब तक आपको समझ में आ गई ना कि मेरे से छुपा हुआ तो नहीं है कुछ, खेले खाए आदमी अपन, मेरे से तो नहीं छुपा पाओगे आप, तो प्रयास भी मत क्या करो, नहीं छुपेगा। हमको पता ही नहीं कि साला क्या काम देना है और क्या काम नहीं देना। दूसरा, हम काम इसलिए नहीं देते क्योंकि हम घोड़े की जगह लेके आए गधे, तो हमको इनसिक्योरिटी इशू है कि कल को यार इसको दूँगा इससे होगा तो नहीं, कल को ये बिगाड़ देगा, कल कोई बिगाड़ दिया तो, या कल कोई कर तो देगा पर दो दिन के काम पाँच दिन में करेगा, इससे अच्छा मैं ही कर लेता हूँ। ठीक है भाई साहब, तो हम काम देते क्यों नहीं है? क्योंकि डर लगता है कि इससे ये टाइम लगाएगा, इससे अच्छा मैं कर लूँ, ये बिगाड़ देगा, इससे अच्छा मैं ही कर लूँ, क्योंकि मैं बंदा ढंग का लाया ही नहीं, मैं ढंग का ट्रेनिंग दी ही नहीं। अच्छा, जब मैं काम देता हूँ मैं डेडलाइन नहीं देता, मैं कहता हूँ भाई ये काम कर लेना, मैंने ये नहीं कहा काम कब तक कर लेना।
मैंने कहा, गुप्ता जी, अभी जितने भी लोग हैं, जाके सबसे पैसे इकट्ठे कर लेना। अपने जितनी भी उधारियाँ वसूल करो। मैंने गुप्ता जी को बोला ही नहीं, कब तक वसूल करो? बोला, करो। अब अब आपको आपको लगता है कि तीन दिन में हो जानी चाहिए। अब गुप्ता जी को लगता है एक महीने में कर लेंगे, क्योंकि आपने कोई डेट तो दी नहीं। तो जब आपको याद आता है तो गुप्ता जी को दिन में तीन बार पूछते हो, क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ? और नहीं याद आता है तो तीन महीने तक गुप्ता जी से पूछते ही नहीं हो कि हुआ क्या। बीच में चेक नहीं करते। अगर आपने कहा कि ये मुझे माल सात दिन में तैयार चाहिए तो सीधा आठवें दिन पूछते हो, क्या हुआ? भाई जब सात दिन में बोला था तो पहले तीसरे दिन भी पूछो कि क्या चल रही है प्रोग्रेस, क्योंकि आठ तारीख को सीधा लड्डू देगा हाथ में कि भाई साहब वो माल ही नहीं मिला तो हमने तो बनाया नहीं। तो भाई तू सात दिन बोल के आठवें दिन क्यों पूछ रहा है? सात दिन किसी को काम दो तो तीसरे दिन भी पूछो बीच में। क्लियर? डेलीगेट करो। डेलीगेट करते हैं विदाउट अथॉरिटी। तू सेल्समैन है, जब माल बेच क्या क्या रेट पे बेचूं, ये जो एमआरपीएस पे बेच दे, उसे ग्राहक डिस्काउंट की बोले तो मेरी बात करा देना। अब एक बात बताओ मुझे, आपने सेल्समैन को मीटिंग करने तो भेजा है, पर किस रेट पे बेचोगे, कितना डिस्काउंट देना है, कितना माल देना है, कब तक दे देंगे, इन चीजों पे उस बेचारे की कोई अथॉरिटी नहीं है। वो वहाँ फोन करता कि भाई साहब ये भाई साहब कह रहे थे दो दिन में हो जाएगा क्या, दो दिन में? आ, मैं देखता हूँ दो दिन में, हाँ करते हैं, दो दिन में करवाएँगे। भाई साहब वो दस परसेंट डिस्काउंट मांग रहे हैं, मैं दे दूं क्या? नहीं नहीं दस तो नहीं, इसको आठ दे दे। भाई साहब वो आठ बोल रहे थे, नहीं नहीं भाई साहब ऐसी बात चल रही है। सर वो जब सेल करने गया है या कोई भी आदमी कुछ भी काम करने गया है, उसको अगर काम दिया है तो अथॉरिटी भी तो दो। हमने काम दे दिया, बस उसको अधिकार नहीं दिए। अब वो बैठा क्लाइंट के वहीं से आपको फोन लगा रहा है, तो टेक्निकली मीटिंग तो क्लाइंट से आप ही कर रहे हो। आपने फिर डाकिया क्यों कर रखे, खुद ही चले जाओ। डन। कोई फीडबैक नहीं देते, कोई अप्रिसिएशन नहीं। उसने बढ़िया काम किया तो बोलेंगे नहीं बहुत बढ़िया, और उसने बिगाड़ दिया तो उस पर हाथी घोड़े लेके चढ़ाई कर देंगे कि यार ऐसे कैसे किया, ऐसे कैसे किया। गलत कर दिया तो उसकी गलती, और सही कर दिया तो, तो मैं हूँ ही ऐसे आदमी ऐसा। ये हमारी करंट प्रोसेस है, होनी कैसे चाहिए। नंबर वन, क्या काम देना है पहले ही डिफाइन कर दो। तो सर जी जब आप के आर ए बनाओगे आपको अपने आप ही पता पड़ जाएगा ना। के आर ए बनाए तो आपने कहा यार सेल्स मैनेजर का के आर ए है तो तीन काम इससे कराने हैं, ये एग्जीक्यूटिव का है तो दो इससे कराने हैं, ये पांच काम अकाउंटेंट से कराने हैं। तो जितने भी काम आपको करवाने हैं और किससे करवाने हैं तो पहले ही बढ़ गया। तो आप कह रहे हो ना क्लैरिटी नहीं है कि क्या देना क्या नहीं देना, के आर ए बनाते ही क्लैरिटी आ जाएगी कि किसको क्या काम देना। सेकंड, कैसे करना, बेचारा करेगा कैसे, अरे एसओपी दे दी ना, पढ़ लेगा कर लेगा।
सर जी, कौन क्या करेगा? हमारे ऑर्गेनाइजेशन में दस आदमी एक एक आदमी का बना रखा है, कौन आदमी कितना करेगा? अच्छा राइट पर्सन को कैसे देवें? राइट पर्सन वो जिसको उस काम में आपसे ज़्यादा एक्सपर्टाइज और आपसे ज़्यादा प्यार हो। ये कब मिलेगा? ये आपने इंटरव्यू में देख ही लिया था। आपने जब के आर ए बनाया था कि मुझे ये वाला काम कराना है तो उसके अकॉर्डिंग जेडी भी तो बनाया था और वैसे ही सवाल भी तो बनाए थे। तो ये राइट पर्सन है कि नहीं? ये काम कर पाएगा या नहीं? ये वाली कैपेबिलिटी तो आप इंटरव्यू में चेक कर ली थी कि यार इसमें कैपेबिलिटी है, तभी तो आपने इसको हायर किया। इंटरव्यू में कैपेबिलिटी मिलती नहीं तो, तो आता ही नहीं। तो अब आपके पास जो बंदा आया है वो ढंग का है, उसको काम करना आता है, काम उसके हाथ में है और कैसे करना है उसकी एसओपी और है। आप जब भी काम दो डेडलाइन के साथ दो, रियलिस्टिक एंड चैलेंजिंग। अगर सात दिन का काम है, आपको काम सात दिन में चाहिए तो कितने दिन की डेडलाइन दोगे बताओ? अगर मैं चाहता हूँ कि सात दिन में काम हो जाए तो मैं मेरे एम्प्लॉय को क्या बोलूँगा, मुझे कितने दिन में चाहिए? छह, चार, पाँच, छह। सो राइट आंसर है पाँच या छह। क्यों? किसी ने लिखा तीन और चार। तीन और चार में गलत क्या है? तीन में गलत है कि सात दिन का काम का तीन दिन बोलोगे तो हड़बड़ी में गड़बड़ा देगा, क्योंकि ये रियलिस्टिक नहीं है, ये रियल रियल थोड़ी है। छह सात दिन का काम तीन दिन थोड़ी करेगा, वो बिगाड़ देगा। तो तीन दिन में खबर खबर हो जाएगा, नॉट. पाँच और छह ठीक किस लिए है? क्योंकि पाँच पे दिया, पाँच को काम करके लाया, ऊंच नीच भी हुई, ठीक करने के लिए दो दिन है। सात दिन खराब क्यों है? सात दिन बोल के सात दिन बोला और सातवें दिन लगा कि यार इसमें तो गड़बड़ है, दो दिन ठीक करने में लगेंगे, तो सात अपने आप ही नौ हो जाएँगे। तो चैलेंजिंग भी दो पर रियलिस्टिक दो। फाइनली बीच बीच में चेक किया करो। तीसरा, आप बंदे को अथॉरिटी दो। सर जी उससे गलती कर दी तो गलती तो करेगा, गलती नहीं करेगा तो सीखेगा कैसे? आप कैसे सीखे भाई? आप इतने तुर्रम खा हो रहे हो कि जी मैं तो एक्सपर्ट हूँ, तो कितनी गलतियाँ करके एक्सपर्ट बने हो, उसको भी तो गलती करने दो। ऑब्वियसली थोड़ी कम करेगा, क्यों? क्योंकि आपने जब शुरुआत की थी आपको तो ज़ीरो पता था, तो आपने दस गलतियाँ की, अब आप एक्सपर्ट हो, अब उसको ज़ीरो थोड़ी पता है, उसके हाथ में तो के आर है, उसके हाथ में तो एसओपी, उसके पास तो ट्रेनिंग है, तो दस में से सात गलती तो आपने वैसे ही खत्म कर दी उसकी। अब तीन गलती है वो तो होगी जो होगी, जान दो, ठोकर खाते खाते सीख जाएगा। लेकिन वो दो चार गलती करेगा फिर रिपीट थोड़ी करेगा, एक महीने दो महीने में बंदा तैयार, आप फ्री, क्लियर। अब क्या बात करेंगे भाई साहब, अब दो टॉपिक रह गए इंपॉर्टेंट, मेरे पास है सात मिनट और टॉपिक है दो, तो या तो मैं पंद्रह मिनट आगे बढ़ाऊं क्लास या मैं इसको खींच दूँ, क्या बोलती पब्लिक? सात मिनट और दो टॉपिक, पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा या खींचे?
Thank you पंद्रह minute extra thank you reporting कैसे लेनी? सर, ये सबसे प्यारी चीज़ है, ये यूएसपी है, मज़ा आएगा इसमें आपको। हम रिपोर्टिंग कैसे लेते हैं? हम हमारे एम्प्लॉय से काम पूछने में ही डरते हैं कि कहीं वो छोड़ ना जाए। गुप्ता जी को, गुप्ता जी को आपने कलेक्शन की ज़िम्मेदारी दे रखी है, शर्मा जी को आपने सेल्स की ज़िम्मेदारी दे रखी है, पर शर्मा जी से ऐसे डपट के पूछ नहीं सकते, शर्मा जी कितनी सेल हुई? शर्मा जी कहेंगे आप बढ़िया चल रहा है, बढ़िया। ज़्यादा शर्मा जी की उंगली करूँगा, शर्मा जी छोड़ जाएँगे। इसलिए शर्मा जी से ऐसे पूछता हूँ, बढ़िया चल रहा है ना? बढ़िया चल रहा है। बस, ज़्यादा शर्मा जी की उंगली नहीं करनी। क्यों भाई, ऐसे कैसे चलेगा? दूसरा, हम फॉर्मेलिटी के लिए पूछते हैं, वो कुछ भी आंसर देता है, हम सेटिस्फाई हो जाते हैं। आपके सेल्स मैनेजर हैं शर्मा जी। आप सवाल क्या पूछते पता जाके, और शर्मा जी, सेल कैसी चल रही है? वो बोलता है, राहुल जी, बहुत बढ़िया चल रही है। अरे बहुत बढ़िया, ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही। चलो। सर, एक बात बताओ मुझे, ये क्या मैं बोलूँ इसको? ये क्या रिपोर्टिंग है? सेल कैसी चल रही है? ये क्या फालतू का सवाल हुआ? सेल बढ़िया चल रही है, ये क्या फालतू का जवाब हुआ? कुछ भी पूछ रहे हो, वो कुछ भी बता रहा है और आप चले गए। हाँ बढ़िया चल रही सेल शर्मा जी बोले। अरे भाई साहब, ऐसे बिज़नेस करेगा रे तू। चलो, हम कभी प्रोसेस पे सवाल नहीं पूछते। जैसे सेल बढ़िया चल रही है, क्या कर रहे हो सेल में? आजकल कैसे कर रहे हो सेल? क्या कर रहे हो? कॉलिंग वॉलिंग कैसे करते हो? मीटिंग मीटिंग कैसे करते हो? कहाँ लड़कों को भेजा है, कहाँ नहीं भेजा, किस एरिया में भेजा, किन लोगों के पास? डिटेल में नहीं पूछते। क्या करेंगे डिटेल में जाके? हम कभी नंबर में बात नहीं करते। हम बात करते हैं, हम एक सवाल पूछते हैं, वो कहानी सुनाता है। ध्यान से सुनना एम्प्लॉय आपको अपनी ज़िंदगी में अब तक पता नहीं चला होगा कि एम्प्लॉय को कैसे संभालूं। एम्प्लॉय को पता है कि आपको कैसे संभालें। आप एम्प्लॉय से पूछो कि गुप्ता जी नमस्कार, क्या हाल है आपके? बहुत बढ़िया। गुप्ता जी, वो आपको कलेक्शन के लिए मैंने बोला था ना कि इस महीने अपनी सत्तर लाख की उधारी थी। मैंने कहा था यार तीस लाख तो रिकवर करोगे आप। क्या रहा उसका? अरे बोले भाई साहब मैं क्या बताऊँ आपको, आजकल तो लोग वो फ़ोन ही नहीं उठा रहे यार। यार आपको पता कपूर साहब है ना, वो कपूर साहब को मैंने फ़ोन किया, वो कपूर साहब पहले तो फ़ोन नहीं उठा रहे थे, फिर मैंने दूसरे नंबर से किया तो उन्होंने उठा लिया, उठा के बोले अरे यार आप हो क्या, अरे यार सुनो मैं तो दिल्ली जा रहा हूँ, दो दिन बताऊँगा फिर बात करेंगे। फिर मैंने दो दिन बाद बात किया, दिल्ली से आके गया, कहता नहीं दिल्ली में टाइम लगेगा, दो दिन और लगेंगे। फिर दो दिन बाद फिर आ गए, फिर आके बोले यार मैं अभी दो दिन काम में बिज़ी हूँ, संडे को मिलते हैं। संडे को फ़ोन नहीं उठाया, फिर मुझे ऐसे करके बोले, फिर ऐसे करके बोले, फिर ऐसा किया। आप बोले हैं ऐसा किया कपूर ने, एक काम कर इस कपूर के बच्चे को देखना पड़ेगा, मैं बात करता हूँ अभी इससे, ठीक है गुप्ता जी आप लोगों मैं देखता हूँ। बाबू जी आपने सवाल पूछा था कलेक्शन कितना हुआ? उसने उसका जवाब दिया, बिल्कुल नहीं दिया। उसने क्या किया? एक कहानी सुना दी। कहानी में आप उलझ गए और उलझ के डेटा ही खत्म, बात ही खत्म। ये थी गुप्ता जी की ब्रिलियंस, क्योंकि आपको संभाल रहे ना दस सालों से, आपको पत, इनको पता है कैसे घुमाना है। क्या ऐसा होता है जैसा मैं बोल रहा हूँ? बोलता हो रहा है क्या ऐसा थोड़ा बहुत? अच्छा अच्छा, मतलब मुझे पता है थोड़ा बहुत धंधे के बारे में, है ना। चलो आओ एक और बात करते। अच्छा, हम जब भी मीटिंग बुलाते, पहली बात हम रेगुलर मीटिंग तो करते ही नहीं। करते हो? नहीं करते। ऐसा कोई फिक्स है कि डेली सुबह मीटिंग, हफ़्ते में मीटिंग, महीने की मीटिंग, वो तो फिक्स ही नहीं है। कभी कभी मीटिंग करते हैं। कभी कभी मीटिंग कब होती है? अर्जेंसी पे। कोई कांड हो गया, आपका घर से दिमाग खराब था, आपको गुस्से में मीटिंग बुला ली। कोई क्लाइंट ने शिकायत कर दी तो गुस्से में मीटिंग बुला ली। आपने कहा सब जने मीटिंग करेंगे, आज अपन सेल्स की मीटिंग करेंगे, अपनी सेल बहुत कम हो रही है, अपने को सेल बढ़ानी पड़ेगी, बताओ सेल बढ़ाने के लिए हम क्या करें? तो एक एम्प्लॉय बोलेगा भाई साहब मैं क्या बोल रहा था, वो अपना जो कंपटीशन है ना उसने तो वेबसाइट बना रखी है और ऐसी वेबसाइट बना रखी है, आजकल ऑनलाइन का जमाना है, आपने को वेबसाइट बनानी चाहिए। तो आप बोलोगे अच्छा वेबसाइट बनानी चाहिए, ठीक है कैसी बनाए, और सब देखो मैं आपको वेबसाइट दिखाता हूँ, ऐसी होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए, ये डलवा देना वो डलवा देना, हाँ ये बढ़िया है। तो फिर एक काम करता हूँ मैं वेबसाइट में लगता हूँ, तुम अपने अपने काम में लगो। भाई साहब मीटिंग ओवर, तुमने चली थी मीटिंग की, ये कर दूँगा वो कर दूँगा, एम्प्लॉय तुमको उलझा के फंसा के चले गए। अब तुम बनाओ वेबसाइट तीन महीने छह महीने, तब याद आएगी, फिर याद करोगे फिर कुछ और में फंसा देंगे तुमको। एम्प्लॉय है उनका नाम, एम्प्लॉय को पता है कैबिन में बुलाया ना डांटने बुलाया, उनकी गेंडे की चमड़ी हुई रोज गालियाँ खा खा के। वो आते हैं ऐसे मुन्नी नीचे करते हैं, सारी बातें सुन लेते हैं और फिर जाके फिर चाय वगैरह आज ऐसे बुलाया यार वो। चाय की थड़ी पे इनकी चाय, चाय वाले से सेटिंग कर लो। चाय वाले को बोला यार तू इनको फ्री में चाय पिलाया कर, लेकिन ये जो बातें करे तू मुझे बताया कर। तो आपके बिज़नेस के बारे में आपको चाय वाला जो बताएगा ना, चाय वाला जो आपको बताएगा वो आपको बिज़नेस के बारे में कोई बता ही नहीं सकता। डन। हमने एम्प्लॉय की ज़िम्मेदारी तो बना नहीं रखी, तो कभी कोई कांड हो गया तो आप कहते हो शर्मा जी क्या लगा रखा बदतमीजी। शर्मा जी कहते मेरी थोड़ी गुप्ता जी की है। तो ये गुप्ता जी बोले क्या बात है भाई साहब, ये जैन के चक्कर में अटक गया मैं, ये जैन बोले सर गुप्ता झूठ बोल रहा है। अब देख रहे हो आपके सामने लड़ रहे हैं यार ये तीनों, ये तीनों लड़ रहे, काम कोई नहीं कर रहा। आप कहते हो अरे चुप तीनों के तीनों, अगली बार कुछ नहीं होना चाहिए, चलो। किसी का कुछ कर ही नहीं पाए। कोई मीटिंग का प्रायर एजेंडा सेट नहीं है, और कल को गलती से मीटिंग कर ली तो उसमें डिसीज़न नहीं लेके उठते, और कल को डिसीज़न लेके उठ गए वो कभी ज़िंदगी में इंप्लीमेंट नहीं होता। दैट इज़ योर मीटिंग. कि तुम्हें काम देना तो आता ही नहीं था, तुम्हें काम लेना भी नहीं आता। बहुत बढ़िया, बहुत उम्दा, क्या खेल रहा है मेरा भाई। राहुल जी तुम्हें करे तो करे कैसे? सबसे पहले तो दिमाग से डर निकालो कि भाई साहब मैं दुनिया को देखो, तुमने दिए सीधी सी डील है बेसिक, तुम दे रहे हो पैसे, वो दे रहा है काम। तुमने पैसे में कभी ऊंच नीच करी नहीं, तो फिर काम में ऊंच नीच का है।
वो बोले, सर, अब की बार आपने दस लाख का वो बोला था टारगेट मेरे से पाँच ही हुआ। बोले, कोई नहीं, मैंने बीस की सैलरी बोली थी, अब की बार दस ही हुई। वो एक्सेप्ट करेगा क्या? अरे भाई साहब, आपने बीस बोल के दस किया, आपने कहा कोई बात नहीं, आप उसकी सैलरी दस हज़ार दोगे, वो एक्सेप्ट करेगा क्या? वो बोलेगा, नहीं सर, सैलरी तो पूरी चाहिए। हाँ तो बेटा तू काम आधा कर ले और सैलरी पूरी ले जा। ऐसा कैसे? आप उसके आंसर को क्वेश्चन करो। नमस्कार, गुप्ता जी, सेल कैसी चल रही है? बढ़िया। सर, बढ़िया क्या होती है? ढंग से समझाओ, बढ़िया का आंसर। बढ़िया क्या होता है? मैंने क्वेश्चन पूछा ना, आंसर दो उसका। दूसरी बात, उसको नंबर होने की बात करो, स्पेसिफिक होने की बात करो। एक बात बताओ, मैं आपको लाइव एग्जांपल बता रहा हूँ। गुप्ता जी गुप्ता जी, सेल कैसी चल रही है? नहीं, अपने शर्मा जी को दे रखी ना अपन को सेल्स। शर्मा जी, सेल कैसी चल रही है? शर्मा जी बोले बढ़िया। अरे बोले बढ़िया बढ़िया नहीं, नंबर में बता कैसी चल रही है। नंबर में राहुल जी मैं बताऊँ आपको कि 20-25 लाख की सेल लगभग हो गई है और 10-15 लाख की लगभग रास्ते में, ये भी हो जाएगी महीना होते होते। मैं कहूँ मेरे शर्मा जी सुनो मेरी बात, 20-25 की हो चुकी है, ये क्या हलवा है कि 20 या 25, 20 की हो चुकी है या 25 की हो चुकी है? ये अप्रोक्सीमेटली मत बात करा कर, लगभग बात मत, लगभग मत बोला करो, अंदाजे से मत बोला करो, मोटा मोटी मत बोला करो, एग्जैक्ट बता, 20-25 की सेल नहीं, 20 की या 25 की। आपको पता है गुप्ता जी क्या बोलेंगे? सर 14 की। तो साढ़े जब 14 की सेल हुई है तो 20-25 क्यों कह रहा है? अच्छा रास्ते में कितनी सेल है? अच्छा 10-15 की तो हो ही जाएगी, 10 की के 15 की? कहता है ये जी साढ़े छह के हैं जी। अरे 14 की तेरी हुई है, साढ़े छह की बात चल रही है और मुझे ज्ञान दे रहा है कि 20-25 तो होगी, 10-15 हो जाएगी। क्यों? क्योंकि तेरे को पता है सेठ मोटा मोटा ही सुनता है, खुश करके भेज दो। तो बोल तो सेठ सयाना हो गया, रोज सुबह उठता है सात से नौ, सुबह उठ के कहते हैं ना बुद्धि मिलती है, आज से पता चला है कि ऐसे मिलती है सुबह उठ के। बोले तू भाई एग्जैक्ट बताया कर कि चौदह लाख बारह हजार नौ सौ बत्तीस की सेल तो हो गई है और दो लाख नब्बे हजार तीन सौ नब्बे के मैंने प्रपोजल भेजे हैं। ऐसी बात क्या कर मेरे से। डन। जनरल स्टेटमेंट मत बनाओ, अब की बार बढ़िया सेल होनी चाहिए। नहीं, मुझे जनवरी के महीने में 31 जनवरी को कुल मिला, मुझे 31 जनवरी 2023 को टोटल 25 लाख की सेल चाहिए। इन 25 लाख में से कम से कम तुम 10 लाख की इस डिपार्टमेंट से लेके आना। ये वाला प्रोडक्ट कम से कम तुम 5 लाख का तो बेचो। कम से कम मुझे नए 20 क्लाइंट चाहिए, कम से कम मुझे नए 25 ऑर्डर चाहिए। ऐसे बोलो स्पेसिफिक कि इतने ऑर्डर, इतने क्लाइंट, इतनी सेल इस तारीख तक चाहिए। भाई साहब मजाक नहीं कर रहे इधर, धंधा हो रहा है, मजाक हो रही है क्या? मजाक में धंधे कर रहे हो?
उनको बता, देख भाई मेरे को चाहिए पच्चीस लाख की सेल, उसके लिए तुम एक काम करो, ये है ना, ये वाला इंडस्ट्रियल एरिया पकड़ लो, तुम्हारे पास पाँच आदमी है ना, दो आदमी तो वहीं भेजो और दिन में सौ सौ फैक्ट्री का टारगेट रखो, ऐसे करके तुम्हारा हो जाएगा। और ये एक बंदा है ना तो कॉलिंग पे लग जा और तू एक बंदा मॉल में चले जा, ऐसे करने से होगा। बाकायदा उनको रास्ता बताओ कि देख ये वाले रास्ते से काम होगा और मुझे चाहिए रिज़ल्ट दिन बाद मिलेंगे, ठीक है। और अगर नहीं हुआ तो भी बता देता हूँ कि देखो जी अपना पच्चीस लाख का मैं तुमको कह रहा हूँ, क्योंकि अब की बार मैंने सोचा कि अपनी कंपनी का टारगेट तीन लाख हो जाए, तो कंपनी का टारगेट अगर तीन लाख हो जाएगा तो मैं सोच रहा हूँ बोनस बांटने की तीन लाख तीन करोड़ का अगर टारगेट होगा तो मैं तीन लाख का बोनस बांटने की सोच रहा हूँ। तो भाई साहब तुम सेल्स टीम हो, तीन लाख में से डेढ़ तो तुम में ही बैठेगा, तो भाई साहब मोटा मोटी देख लो डेढ़ लाख का नुकसान हो जाएगा, ये चीज नहीं हुई तो। फिर दूसरा जो अपनी सैलरी वैलरी बढ़ेगी, अब की बार तुम सैलरी, मैं चाहता हूँ तुम्हारी सैलरी बढ़िया बढ़े दस परसेंट पंद्रह परसेंट, पर अब की बार अगर ये चीजें नहीं हुई ना यार, मैं पांच परसेंट ही बढ़ा पाऊंगा, है समझा दो कि देख सक्सेस पे ये मजे मिलने वाले हैं, और नहीं किया तो बेटा ये रिजल्ट तैयार है, अब तू जान तेरी काम। कोई दिक्कत आए तो भाई को संभालो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, फिनिश विद लव। आहा देखो मैं थोड़ा अग्रेसिव होकर बात करता हूं क्योंकि मुझे इस टॉपिक को आते ही थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है, पर एक्चुअल बात क्या है, कभी भी एम्प्लॉय पे गुस्सा नहीं करना है। एम्प्लॉय से बात हमेशा प्यार से, मैं सिंपल सा, मेरा क्या रूल है, आपने उसको पैसे दिए वो आपको काम देगा, अगर वो आपको काम नहीं दे रहा तो आप उसको पैसे मत दो, लेकिन उस पर चिल्लाना गुस्सा करना आपको किसी ने हक नहीं दिया, कि कोई भी आपको हक नहीं देता कि आप उस पर चिल्लाओगे, गुस्सा करोगे, परेशान करोगे। आप उससे बस प्यार से बात करोगे कि यार भाई टारगेट बोला था यार शर्मा जी आपसे हुआ नहीं, चलो कोई बात नहीं, नहीं हुआ तो बोनस उसका गया, नहीं हुआ तो उसकी सैलरी कम बढ़ेगी, और नहीं हुआ दो महीने तो तीसरे महीने आप उसको नौकरी से हटाओगे। तो अल्टीमेटली जो आपको करना वो तो आप कर ही दोगे ना, डांट के क्यों एनर्जी खपा रहे? क्योंकि अगर तुमने उसको वैसे ही कहा कि देख बेटा तेरी परफॉर्मेंस आई नहीं रही, तेरे को दस लाख का बोला तेरे से सात ही हुआ, फिर अगले महीने फिर तेरे से छह ही हुआ, यार ऐसे चलेगा नहीं, अपनी पॉलिसी है इसलिए मैं तेरे को विदा कर रहा हूँ, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत हो तो मुझे कभी बताना। ऐसे प्यार से विदा करोगे तो उसको लगेगा हाँ यार इसने टारगेट दिया मेरे से हुआ नहीं, इसने विदा कर दिया, रीजनेबल। अब तुम गुस्सा करके चिल्ला के करोगे वो खुन्नस खा के जाएगा, फिर कहेगा बेटा तूने ऐसे किया रुक, फिर वो तेरे क्लाइंट भी तोड़ेगा, फिर वो रेपुटेशन भी खराब करेगा, फिर वो दस चीजें करेगा। खुन्नस करके क्यों भगाने का, प्यार से भगाने का। देख बेटा ये पॉलिसी है, ये पॉलिसी थी, <laughs> ये रिजल्ट था, और बेटा देख मैं भी क्या करूं, कहता यार बात तो सही है, रीजनेबल चीज हर आदमी समझता है। डन। अब आते हैं तीन तरह की मीटिंग। देखो तीन तरह की मीटिंग होती है, इसको गौर से देख लो। कोई एक मीटिंग ढंग से समझाऊंगा, बाकी दो मीटिंग अपने आप क्लियर हो जाएगी। तीन मीटिंग है, मंथली मीटिंग जिसको मैं बोलता हूं स्ट्रेटजी मीटिंग। महीने में एक बार बैठ के स्ट्रेटजी तय करो, पूरी टीम बैठ जाओ एक साथ कि भैया हमने ये सोचा था, ये ये हमारा महीना गया, क्या खोया क्या पाया, अगले महीने क्या करना है, पूरी टीम बैठी है, ये मंथली मीटिंग।
वीकली मीटिंग रिव्यू के लिए कि अभी काम चल कैसे रहा है उसको देखने के लिए review meeting. Daily meeting focus बना रहे उसके लिए। मंथली मीटिंग क्या होगी भाई साहब? ये होगी महीने में एक बार कर लो, तीन महीने में एक बार कर लो। कौन होगा इसमें? कितनी दूर चलेगा? चार से छह घंटे लगभग चलनी चाहिए। कौन होगा इसमें पार्टिसिपेंट? पूरी टीम को बैठा लो, लेबर, पियोन, इनको हटा सकते हो, बाकी वैसे सुपरवाइजर, प्रोडक्शन मैनेजर, इनको सबको बुला लो। इनसे बात क्या कर, इसका उद्देश्य क्या है मीटिंग का? देखो सिंपल, क्या खोया क्या पाया, सिंपल। पिछले एक महीने में क्या खोया क्या पाया का डिस्कशन करेंगे, अगले एक महीने में क्या करना है उसकी प्लानिंग करेंगे, सिंपल। इसीलिए मीटिंग हो रही है और कोई उद्देश्य ही नहीं है। पिछले महीने क्या खोया क्या पाया, अगले महीने की प्लानिंग, सिंपल। तो इसमें क्या होगा, पूरी टीम बैठेगी और एक एक डिपार्टमेंट का डिस्कशन होगा। क्लियर है क्या? ये पूरी मीटिंग एक साथ होगी, सारी टीम बैठेगी, सारे डिपार्टमेंट बैठेंगे, सारे लोग बैठेंगे और एक एक डिपार्टमेंट का फिर धीरे धीरे डिस्कशन होगा और पूरी कंपनी की प्लानिंग होगी। क्लियर है भाई लोग? टाइमिंग आपकी जैसे जो रखो, संडे को रखो, वीकडे में रखो, सुबह रखो, शाम रखो, जो आपकी इच्छा है उस पर नहीं जाना। इसमें शुरुआत कैसे होगी? मीटिंग की शुरुआत होगी पॉजिटिव से। पिछले महीने में क्या क्या खोया की बात बाद में कर लेना, पहले पाया की बात करो कि पिछले महीने सेल्स डिपार्टमेंट ने इतने अच्छे अचीवमेंट किए, मार्केटिंग ने इतना बढ़िया किया, प्रोडक्शन ने इतना बढ़िया किया, पिछले महीने इतने क्लाइंट जुड़े, इतनी सेवा मिली, हमको ये मिला, हमको वो मिला, जो जो मिला, जो जो पाया, जो जो अच्छा था, उससे मीटिंग की करो शुरुआत, उससे मीटिंग की करो शुरुआत। क्या आपने सीखा उसकी करो। अब आ जाओ खोए पे कि क्या क्या चीज ऐसी थी जो हमने सोची थी पर हमसे तो हुई नहीं। यार हमने सोचा था 25 लाख की सेल करेंगे पर कर तो हम पाए 20 की, तो लेकिन जो पांच हम मिस रह गए इन कारणों से रह गई, बट अगली बार से हम अगले महीने ये करेंगे जिससे पांच का कोटा भी भर देंगे। और बताओ, अब जनवरी में तो हमने ये किया, अब से फरवरी का टारगेट सेट करते तो जनवरी में हमने 30 का टारगेट लिया था, 25 अचीव कर पाए। अब की बार हम फरवरी में वापस 30 के टारगेट ले रहे हैं, अब की बार प्रयास है कि पूरा 30 अचीव करेंगे। या पिछली बार 30 किया था, 30 अचीव कर लिया, अब की बार हम 32 का टारगेट ले रहे हैं। गोल बढ़ाते रहो, आगे काम करते रहो। हर डिपार्टमेंट का गोल सेट हो जाएगा, हर डिपार्टमेंट अपनी प्लस बताएगा, माइनस बताएगा, अगले महीने का गोल सेट कर देगा। बहुत बढ़िया साहब। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो सब जने बैठ के डिस्कशन कर लेंगे, क्या प्रॉब्लम आ रही है, चलो मिलजुल के सॉल्यूशन करें। आगे का टीम का प्लान बन गया, बात खत्म। और जाते जाते वही तालियां बजवा दो। कोई बेस्ट अगर परफॉर्मर है उसको भाई साहब सर्टिफिकेट दे दिया, कोई ट्रॉफी दे दी, कुछ भी जिसने बढ़िया मेहनत की, जिसका बढ़िया रहा, उसके लिए तालियां बज गई, बहुत बढ़िया। बस इस मीटिंग में क्या बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इस मीटिंग में जो भी बढ़िया काम करे उसकी तारीफ करो खुल, खुले दिल, खुले दिल से। लेकिन जिसने गलती की हो, जिसने मिस किया हो, उसका जिक्र बिल्कुल मत करना।
इस मीटिंग का उद्देश्य किसी को नीचा दिखाना, किसी को परेशान करना, किसी को चढ़ाना कतई नहीं है। क्लियर है ना भाई? इस मीटिंग में ऐसा नहीं कि पूरी टीम बैठी है पकड़ के, गुप्ता जी आपकी ये तरीके पसंद नहीं आए, सेल ही नहीं कर रहे हो, ऐसे कैसे चलेगा? वो साइड में करने की बात है। वो टीम मीटिंग में किसी का भी अपमान कभी भी नहीं होगा। स्ट्रेटेजिक मीटिंग क्लियर है, पूरी टीम बैठी है, महीने में एक बार खोए पाए का हिसाब हो रहा है, क्लियर। अब इसमें क्या क्या सुविधाएँ, जैसे आपने कहा राहुल जी मेरे तो बीस जनों की टीम है, सारे एक साथ बैठ जाओ। आपने कहा सर 200 आदमी हमारी कंपनी में कैसे बैठेंगे, सही बात है। आप ऐसा करो, आप सेल्स टीम अलग बैठ जाओ, सपोर्ट टीम अलग बैठ जाओ, हमारी सर्विस टीम अलग बैठ जाओ, अलग अलग टीम बैठ के काम कर लो। पर उद्देश्य क्या है, पूरी टीम, पूरा डिपार्टमेंट एक साथ चाहिए और प्लानिंग चाहिए। क्लियर भाई? तो छोटी कंपनियों में तो क्या होगा, सब जने दस पंद्रह ही तो हो, बैठ जाओ एक साथ। जब बड़ी कंपनियाँ हैं, जहाँ हर डिपार्टमेंट में दस दस बीस बीस आदमी है, वो अपनी अलग अलग मीटिंग कर लो। क्लियर है भाई लोग? क्लियर है साहब? खाना तो बोल दो यार। टेक्निकल मीटिंग बहुत आसान, बहुत ही ज़्यादा आसान। ये क्या है, ये करो सात दिन में एक बार, हफ़्ते में एक बार। कितनी देर चलेगी ये, जितने आपके एम्प्लॉय हैं उतनी देर चलेगी। इसमें क्या है, one to one with person, अकेले महीने में एक बार पूरा डिपार्टमेंट बैठेगा और पूरे डिपार्टमेंट की प्लानिंग होगी। हफ़्ते में एक बार हम सिर्फ़ बंदे के साथ बैठेंगे और रमेश जी बैठो और बताओ रमेश जी पिछले हफ़्ते क्या खोया क्या पाया, अगले हफ़्ते की प्लानिंग बताओ। अकेले तुम सिर्फ़ अपनी खुद की, डिपार्टमेंट की नहीं, डिपार्टमेंट की हम देख लेंगे, तुम तुम्हारी बताओ क्या खोया क्या पाया, अगला क्या करोगे, सिंपल। तो आपके पास अगर इसमें बता दूँ दस आदमी है तो एक एक करके सबके साथ आप बैठो। आपने कहा जी सौ आदमी है तो ऑब्वियसली सौ आदमी है तो दस मैनेजर भी होंगे, तो आप मैनेजर के साथ बैठ जाना, मैनेजर अपनी अपनी टीम के साथ बैठ जाएँगे। क्लियर है? यानी हर कंपनी में हर आदमी की सात दिन में एक बार बैठ के काम की समीक्षा होनी ज़रूरी है। क्लियर? उद्देश्य क्या था? सिंपल, पिछले सात दिन में क्या खोया क्या पाया, अगले सात दिन में भाई साहब क्या करने वाले हो, सुन लो। मीटिंग की शुरुआत हमेशा पॉजिटिव कि बढ़िया, पिछली बार आपने ये अच्छा किया, ये अच्छा किया, ये अच्छा किया, बहुत बढ़िया, हमें नाज है आप पे, लेकिन पिछली बार ये चीज तो आपसे रह गई, ये चीज तो आप कर ही नहीं पाए, इस चीज में तो आप कच्चे रह गए, बताओ क्या बात है, ये क्यों कम हुई, ये क्यों नहीं हुई, इसमें क्यों गड़बड़ हुई, उसकी गड़बड़ सुन लो, उसका कारण सुन लो, उस भाई को सॉल्यूशन दे दो, कोई बात नहीं ऐसा हो गया तो अगली बार अपन को ये करना है, तो अब अगले हफ़्ते अपन इसको ठीक कर देंगे, कर देंगे। कोई दिक्कत मेरे से सपोर्ट चाहिए तो बताओ, कुछ ट्रेनिंग चाहिए तो बताओ, किसी से मिलना जुलना हो तो बताओ, पर अगले हफ़्ते अपन ये कर लेंगे, ठीक है, धन्यवाद सर।
और अगले हफ़्ते का कमिटमेंट ले लो। ती, तीन चार लोग कह रहे हैं सब पुरानी स्लाइड दिखाओ। वैसे मैं दिखा देता हूँ लेकिन ये आपके फॉर्मेट में है। जो आपको कल मैंने फॉर्मेट दिए हैं मतलब जो आपको पहले दिन दिए थे उसमें सारी चीज़ें ऑलरेडी है। हम आपका ख्याल रखते हैं सर जी सब दे चुका मैं एडवांस में। एक मीटिंग होनी चाहिए डेली ये कब होनी छोटा है दस जने तो पूरी टीम एक साथ बैठ जाओ। पूरी टीम है तो अलग ज़्यादा लोग हैं तो डिपार्टमेंट वाइज अलग अलग बैठ जाओ। इसमें क्या होगा, कितनी देर चलेगी? बोले पंद्रह मिनट। बोले पंद्रह मिनट रोज बैठना है सुबह सुबह? बोले हाँ। उसका उद्देश्य क्या है? पूरे दिन भर में पूछ लो, शर्मा जी आज का क्या सीन है, आज क्या करोगे, आज क्या करोगे, आज क्या करोगे, आज क्या करोगे, आप बताओ, आप बताओ, आप बताओ, आप बताओ। ठीक, कल जो बोला था उसका क्या हुआ, किया नहीं किया? क्या? जैसे सेल्स की मीटिंग हो रही है, आज क्या करेगा? तीन मीटिंग, तीन, तीन मीटिंग, तीन मीटिंग, तीन मीटिंग, तीन मीटिंग, तीन मीटिंग। कल तीन मीटिंग बोला था, आज कितनी हुई? बोले सर वो तीन बोली थी, तीनों कर ली, तीन बोली थी दो ही हुई, तीन बोली थी एक भी नहीं हुई, तीन बोली थी चार करे। ठीक है, कल का रिज़ल्ट बता दे, आज का ऑप्शन बता दे, आगे बढ़ो। कोई आपस में सपोर्ट की कोई कॉमन इंफॉर्मेशन देनी है कि अब से ये करना है, वो आपने कर दिया। ठीक है जी। एक सवाल पूछा गया कि राहुल जी आप तो कहते हो कि बिज़नेस को ऑटो पायलट पे छोड़ दो, और अब आप कह रहे हो कि ये मीटिंग आपको लेनी है, तो अगर ये मीटिंग मैं लूँगा राहुल जी, मैं लूँगा, तो एक बात बताओ फिर मैं फ्री कैसे हुआ? सर जी इतनी ज़िंदगी में आज तक तो कभी मिली नहीं, सबसे पहले आप ही लोगे, एक महीना, दो महीना, तीन महीना आप ही लोगे, छह महीना आप ही लोगे, फिर जैसे जैसे आपको कॉन्फिडेंस आएगा आप ये मीटिंग दुनिया पे छोड़ोगे। जैसे हमारे ऑफ़िस की पहली मंथली मीटिंग हुई, मैं खड़ा हुआ, मैं स्टेज पे माइक हाथ में लिया, मैंने शुरुआत की। दूसरी मीटिंग हुई, मैं मैं, मैं नहीं लीड किया। तीसरी मीटिंग थी, मैंने ही लीड किया। चौथी मीटिंग आई, मैं जाके कोने में खड़ा हो गया और मैंने कहा दो चार आदमियों को, तुम ऐसे समझो कि आज राहुल मलोदिया एब्सेंट है और मैं खड़ा हूँ उधर कोने में, अब तुम करो मीटिंग, मैं देख रहा हूँ क्या सही क्या गलत। मैं खड़ा रहा, उन्होंने मीटिंग की, मेरे को मीटिंग में जो अच्छा लगा मैंने उनको मैसेज करता रहा, उनको मैसेज डालता रहा, this is good, great, awesome, बहुत बढ़िया। जो खराबी लगी मैंने कहा ये कमी थी, अगली बार सुधार लेना। अब अगली बार की मीटिंग में फिर खड़ा रहूँगा, फिर खड़ा रहूँगा। जिस दिन मुझे कॉन्फिडेंस आ जाएगा यार ये मेरे बिना मीटिंग कर लेते हैं, उस दिन आना छोड़ दूँगा। लेकिन आप ये सोचो कि भाई साहब अच्छा ये मीटिंग सात दिन में एक बार करनी है, कर भी लोगे तो क्या पता जाएगी। ये मीटिंग महीने में एक बार करनी है, कर लोगे तो क्या पता जाएगी। पाँच दिन नहीं दोगे कंपनी को, हफ़्ते में एक बार, महीने में एक बार, पाँच दिन नहीं दोगे। डीलिंग मीटिंग तो चलो समझ में आती है, एक बार आपने सेट करा दी, दस दिन बीस दिन एम्प्लॉय अपने आप कर लेंगे, नहीं दोगे।
समरी बता देते हैं आपको। काम करना आपको लगता है पैसे दिए एम्प्लॉय काम कर लेगा, नहीं करेगा। काम करवाना आपकी ज़िम्मेदारी है। लोग पैसे से काम नहीं करते, डर से काम नहीं करते, प्यार से काम नहीं करते। लोगों को पॉलिसी से काम करते हैं, लोग सिस्टम से काम करते हैं, लोग असर्टिव से काम करते हैं। आपकी टीम में अच्छे लोग आए, अच्छे लोग रुकें और बुरे लोग भगें, ये आपकी ही ज़िम्मेदारी है। तो आपको काम दुनिया को बांटना पड़ेगा एज पर स्किल और विल, उनकी लेनी पड़ेगी रेगुलर रिपोर्टिंग, बड़ी आदमियों को आगे बढ़ाना पड़ेगा और बेकार आदमियों को हटाना पड़ेगा। अगर ये आपने कर लिया, you are a great leader and उसके बाद धूम धड़ाके होंगे। अब एक सवाल, एक चीज सोचो जो मैं एक सवाल आपसे बार बार पूछता हूँ कि राहुल जी 20 साल से धंधा कर रहे थे, चीजें तो मैंने आज ही सीखी है, तो आखिर एक बात बताओ, 20 साल से धंधा करते करते मुझे ये चीजें आज सीखने को मिल रही है, आज के पहले क्यों नहीं सीखी? क्योंकि आप समझो, किसी भी आदमी से काम कराने के ये बेसिक रूल होते हैं, नियम कायदे होते हैं, बट ये छोटे व्यापारियों से हमेशा छुपा के रखे जाते हैं। ये स्कूल कॉलेज में पढ़ाए नहीं जाते, ये कभी भी पब्लिक प्लेटफॉर्म या इंटरव्यू में डिस्कस नहीं होते। अभी आप बोलोगे मुकेश अंबानी जी का इंटरव्यू आ रहा है, इंटरव्यू में वो 10 बातें करके चले जाएँगे, वो कभी ये स्ट्रेटजी शेयर नहीं करेंगे। दुनिया भर की स्पीच दे जाएँगे, कभी ये वाला नहीं होगा। दुनिया भर के कोच आके बात बता जाएँगे, ये वाली बात कभी नहीं बताएँगे, क्योंकि अंदर की बातें हैं ये। ये कभी केस स्टडी यूट्यूबर नहीं कर पाएँगे, क्योंकि वो एक के केस स्टडी दूसरा करता है, दूसरे की तीसरा करता है। अभी मेरी शार्क टैंक की कॉपी चालू हो गई है, दुनिया ने मेरी वीडियो कॉपी चालू कर दी, करने तो। लेकिन अब तक जो होना था वो हो गया। ये बड़े लेवल पे काम करके ही सीखी जा सकती है, और जो सीखता है वो बताता नहीं है। तो अगर आपको लग रहा है कि राहुल जी मैंने लास्ट तीन दिन में जो भी सीखा वो जिंदगी में शायद ऐसा सीखा कि मैंने पहली बार देखा है, मैंने इतने यूट्यूब के वीडियो देखे, इतने आर्टिकल देखे, इतने लोगों से मिला, कभी ये चीजें सीखने को नहीं मिली जितनी क्लैरिटी से आज सीखने को मिली। अगर ऐसा मिला है तो शायद मेरा जो लक्ष्य है व्यापारी को सीईओ बनाने का, उस दिशा में कदम बढ़ रहा है। और अभी तो अपने सिर्फ एम्प्लॉय पे बात की है, अभी तो सेल्स पे करेंगे, मार्केटिंग पे करेंगे, फाइनेंस पे करेंगे, डेली रूटीन पे करेंगे। अभी तक आपने जो सीखा है टोटल पंद्रह परसेंट है, पचासी परसेंट अभी बाकी है मेरे दोस्त। बस आपसे मेरी जाते जाते दो रिक्वेस्ट है, दो हाथ जोड़ के विनती है, पूरी करेंगे क्या? दो रिक्वेस्ट, दो विनती, हाथ जोड़ के जाते जाते। पहला कि आपका जो भी एक्सपीरियंस रहा इन तीन दिन का या तीन दिन की जो भी लर्निंग थी वो आप प्लीज शेयर कीजिए। आप मेरे साथ यहाँ चैट बॉक्स में तो ऑब्वियसली शेयर करेंगे ही, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसको शेयर कीजिए। आपकी फेसबुक कम्युनिटी जो मैंने कल आपको ज्वाइन कराई थी, एक लिंक भेजा था कि फेसबुक कम्युनिटी ज्वाइन करो, वहां पे जाके आपने इन तीन दिनों में जो भी सीखा वो डालो, या जो भी आपका अनुभव रहा कि मैंने क्लास अटेंड की, मज़ा आ गया, या ये भी, जो भी आपका अनुभव है, या जो भी आपकी लर्निंग है, प्लीज़ फेसबुक कम्युनिटी पे और आपके फेसबुक पेज पे शेयर करो। लेकिन एक बस चीज़ है, उसमें आप एक डालोगे हैशटैग व्यापारी टू सीईओ, हैशटैग व्यापारी टू सीईओ। इसका उद्देश्य क्या है कि आप कोई भी जब भी हैशटैग व्यापारी टू सीईओ करेगा, जैसे फॉर एग्जांपल आप गए फेसबुक पे, ठीक, और आपने आज दस बातें सीखी और ऐसे डाल दी, फिर बीस बातें सीखी डाल दी, पूरे कोर्स में आपको पच्चीस बातें याद रह गई जो आपने डाल दी। आप आज के पाँच साल बाद भी फेसबुक पे जाके हैशटैग व्यापारी टू सीईओ डालोगे ना, वो पच्चीस की पच्चीस लर्निंग आपको एक साथ मिलेगी। प्लस आपको अपनी पच्चीस लर्निंग तो मिलेगी ही मिलेगी, आपको इन 500 लोगों की लर्निंग और मिलेगी। तो जैसे आप हैशटैग, जैसे आपने मान लो यहाँ पे बैठे हैं 650 आदमी और हर आदमी ने 10 पोस्ट डाल दी है, तो साढ़े छह हज़ार पोस्ट है हैशटैग व्यापारी टू सीईओ में। तो फेसबुक पे जाके सिर्फ़ टाइप करना हैशटैग व्यापारी टू सीईओ और आप देखोगे साढ़े छह हज़ार लर्निंग्स आ जाएगी, तो उसमें आपको मज़ा आएगा। एंड इस संडे हो रही है व्यापारी टू सीईओ की क्लास, तो आपको लगता है कि राहुल जी ये जो चीज मैंने सीखी ये अनमोल है, ये मस्त है, ये गजब है, ये हर व्यापारी के लिए बेसिक है, हर व्यापारी को करना ज़रूरी है और कर नहीं रहा और मेरा मानना है करना चाहिए। तो आपका कोई भी दोस्त यार जानकार, उसको आप चाहते हो कि यार वो भी ये कोर्स करे, तो परसों व्यापारी टू सीईओ की क्लास है चार घंटे की, वही निन्यानवे रुपए वाली। तो मैं आपको चैट बॉक्स में लिंक दे दिया है, आपको फेसबुक में भी वो आपको व्हाट्सएप की क्लास में भी लिंक दे दूँगा। तो please share this with maximum people, ताकि ये जो अपना मिशन है ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा व्यापारी सीईओ बने और दिए से दिया जलाएँगे, रोशनी आगे बढ़ाएँगे। तो इसके दो उद्देश्य हैं। सबसे पहले कि व्यापारी टू सीईओ की सारी लर्निंग एक जगह इकट्ठी हो जाए फेसबुक पे, इसलिए आप प्लीज ये हैशटैग काम में लीजिएगा, और दूसरा ज्यादा से ज्यादा लोगों को रेफर कीजिएगा। क्लियर सर? थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।